सुखदा घर पहुंची तो बहुत उदास थी। सार्वजनिक जीवन में हार का उसे यह पहला ही अनुभव था और उसका मन किसी चाबुक खाए हुए अल्हड़ बछड़े की तरह सारा साज और बम और बंधन तोड़ तोड़ कर भाग जाने के लिए व्यग्र हो रहा था। ऐसे कायरों से क्या आशा की जा सकती है? जो लोग स्थायी लाभ के लिए थोड़ा सा कष्ट नहीं उठा सकते, उनके लिए संसार में अपमान और दुख के सिवा और क्या है? नैना मन में इस हार पर खुश थी। अपने घर में उसकी कुछ पूछ न थी। उसे अब तक अपमान ही अपमान मिला था, फिर भी उसका भविष्य उसी घर से संबद्ध हो गया था। अपनी आंखें दुखती हैं तो फोड़ नहीं दी जाती। सेठ धनीराम ने ज़मीन हज़ारों में खरीदी थी। थोड़े ही दिनों में उसके लाखों में बिकने की आशा थी। वह सुखदा से कुछ कह तो न सकती थी, पर यह आंदोलन उसे बुरा मालूम होता था। सुखदा के प्रति अब उसको वह भक्ति न रही थी। अपनी द्वेष तृष्णा शांत करने के लिए तो वह आग लगा रही है। इन तुच्छ भावनाओं से दबकर सुखदा उसकी आंखों में कुछ संकुचित हो गई थी। नैना ने आलोचक बनकर कहा, अगर यहाँ के आदमियों को संगठित कर लेना इतना आसान होता तो आज ये दुर्दशा ही क्यों होती? सुखदा आवेश में बोली, हड़ताल तो होगी, चाहे चौधरी लोग माने या ना माने। चौधरी मोटे हो गए हैं और मोटे आदमी स्वार्थी हो जाते हैं। नैना ने आपत्ति की, डरना मनुष्य के लिए स्वाभाविक है। जिसमें पुरुषार्थ है, ज्ञान है, बल है, वह बाधाओं को तुच्छ समझ सकता है। जिसके पास व्यंजनों से भरा हुआ थाल है, वह एक टुकड़ा कुत्ते के सामने फेंक सकता है। जिसके पास एक ही टुकड़ा हो, वह तो उसी से चिमटेगा। सुखदा ने मानो इस कथन को सुना ही नहीं। मंदिर वाले झगड़े में न जाने सभी में कैसे साहस आ गया था। मैं एक बार वही कारण दिखा देना चाहती हूँ। नैना ने कांप कर कहा, नहीं भाभी, इतना बड़ा भार सिर पर मत लो। समय आ जाने पर सब कुछ आप ही हो जाता है। देखो, हम लोगों के देखते देखते बाल विवाह, छूत छात का रिवाज कितना कम हो गया, शिक्षा का प्रचार कितना बढ़ गया। समय आ जाने पर गरीबों के घर भी बन जाएंगे। ये तो कायरों की नीति है। पुरुषार्थ वही है जो समय को अपने अनुकूल बनाए। इसके लिए प्रचार करना चाहिए। छः महीने वाली राह है, लेकिन जोखिम तो नहीं है। जनता को मुझ पर विश्वास नहीं है। एक क्षण बाद उसने फिर कहा, अभी मैंने ऐसी कौन सी सेवा की है लोगों को मुझ पर विश्वास हो। दो चार घंटे गलियों का चक्कर लगा लेना कोई सेवा नहीं। मैं तो समझती हूँ इस समय हड़ताल कराने से जनता की थोड़ी बहुत सहानुभूति जो है वो भी गायब हो जाएगी। सुखदा ने अपनी जांघ पर हाथ पटक कर कहा, सहानुभूति से काम चलता तो फिर रोना किस बात का था। लोग स्वेच्छा से नीति पर चलते तो कानून क्यों बनाने पड़ते। मैं इस घर में रहकर और अमीरी का ठाठ रखकर जनता के दिलों पर काबू नहीं पा सकती। मुझे त्याग करना पड़ेगा। इतने दिनों से सोचती ही रह गई।
दूसरे दिन शहर में अच्छी खासी हड़ताल थी। मेहतर तो एक भी काम करता न नजर आता था। कहारों और इक्के गाड़ी वालों ने भी काम बंद कर दिया था। साग भाजी की दुकानें भी आधी से ज़्यादा बंद थी। कितने ही घरों में दूध के लिए हाय हाय मची हुई थी। पुलिस दुकानें खुलवा रही थी और मेहतरों को काम पर लाने की चेष्टा कर रही थी। उधर जिले के अधिकारी मंडल में इस समस्या को हल करने का विचार हो रहा था। शहर के रईस और अमीर भी उसमें शामिल थे। दोपहर का समय था, घटा उमड़ी चली आती थी जैसे आकाश पर पीला लेप किया जा रहा हो। सड़कों और गलियों में जगह जगह पानी जमा था। उसी कीचड़ में जनता इधर उधर दौड़ती फिरती थी। सुखदा के द्वार पर एक भीड़ लगी हुई थी कि सहसा शांति कुमार घुटने तक कीचड़ लपेटे आकर बरामदे में खड़े हो गए। कल की बातों के बाद आज यहाँ आते उन्हें संकोच हो रहा था। नैना ने उन्हें देखा पर अंदर न बुलाया। सुखदा अपनी माता से बातें कर रही थी। शांति कुमार एक क्षण खड़े रहे, फिर हताश होकर चलने को तैयार हुए। सुखदा ने उनकी रोनी सूरत देखी, फिर भी उन पर व्यंग प्रहार करने से न चूकी। किसी ने आपको यहाँ आते तो नहीं देख लिया डॉक्टर साहब? शांति कुमार ने इस व्यंग की चोट को विनोद से रोका। खूब देखभाल कर आया हूँ, कोई यहाँ देख भी लेगा तो कह दूंगा रुपये आधार लेने आया हूँ। रेणुका ने डॉक्टर साहब से देव देवर का नाता जोड़ लिया था। आज सुखदा ने कल का वृतांत सुनाकर उसे डॉक्टर साहब को आड़े हाथों लेने की सामग्री दे दी थी। हालांकि अदृश्य रूप से डॉक्टर साहब के नीति भेद का कारण वह खुद थी। उन्हीं ने ट्रस्ट का भार उनके सिर पर रखकर उन्हें संचित कर दिया था। उसने डॉक्टर का हाथ पकड़कर कुर्सी पर बिठाते हुए कहा, तो चूड़ियां पहन कर बैठो ना, ये मूछें क्यों बढ़ा ली हैं? शांति कुमार ने हंसते हुए कहा, मैं तैयार हूँ, लेकिन मुझसे शादी करने के लिए तैयार रहिएगा, आपको मर्द बनना पड़ेगा। रेणुका ताली बजाकर बोली, मैं तो बूढ़ी हुई, लेकिन तुम्हारा खसम ऐसा ढूंढूंगी जो तुम्हें सात पर्दे के अंदर रखे और गालियों से बात करे। गहने मैं बनवा दूंगी, सिर में सिंदूर डालकर घूंघट निकाले रहना। पहले खसम खा लेगा तो उसका जूठन मिलेगा, समझ गए? और उसे देवता का प्रसाद समझकर खाना पड़ेगा। ज़रा सी नाक भौं सिकोड़ी तो कुल अच्छी नहीं कहलाओगे। उसके पाँव दबाने पड़ेंगे, उसकी धोती छांटनी पड़ेगी। वह बाहर से आएगा तो उसके पाँव धोने पड़ेंगे और बच्चे भी जनने पड़ेंगे। बच्चे न हुए तो वह दूसरा ब्याह कर लेगा, फिर घर में लौंडी बनकर रहना पड़ेगा। शांति कुमार पर लगातार इतनी चोटें पड़ी कि हंसी भूल गई। मुंह जरा सा निकल आया। मुर्दानी ऐसी छा गई कि जैसे मुंह बंद गया। जबड़े फैलाने से भी न फैलते थे। रेणुका ने उनकी दो चार बार पहले भी हंसी की थी, पर आज तो उन्होंने खूब रुलाकर छोड़ा। परिहास में औरत अजेय होती है, खासकर जब वह बूढ़ी हो। उन्होंने घड़ी देखकर कहा, एक बज रहा है, आज तो हड़ताल अच्छी रही। रेणुका ने फिर चुटकी ली, आप तो घर में लेटे थे, आपको क्या खबर? शांति कुमार ने अपनी कारगुजारी जताई, उन आराम से लेटने वालों में मैं नहीं। हर एक आंदोलन में ऐसे आदमियों की भी ज़रूरत होती है जो गुप्त रूप से उनकी मदद करते रहें। मैंने अपनी नीति बदल दी है और मुझे अनुभव हो रहा है इस तरह कुछ कम सेवा नहीं कर सकता।
आज नौजवान सभा के दस बारह युवकों को तैनात कराया हूँ, नहीं इसकी चौथाई हड़ताल भी न होती। रेणुका ने बेटी की पीठ पर थपकी देकर कहा, तब तू इन्हें क्यों बदनाम कर रही थी? बेचारे ने इतनी जान खपाई, फिर भी बदनाम हुए। मेरी समझ में भी यही नीति आ रही है, सबका आग में कूदना अच्छा नहीं। शांति कुमार कल के कार्यक्रम का निश्चय करके और सुखदा को अपनी ओर से आश्वस्त करके चले गए। संध्या हो गई थी, बादल खुल गए थे और चाँद की सुनहरी जोत पृथ्वी के आंसुओं से भीगे हुए मुख जैसे मातृ स्नेह की वर्षा कर रही थी। सुखदा संध्या करके बैठी हुई थी। उस गहरे आत्मचिंतन में उसके मन की दुर्बलता किसी हठीले बालक की भांति रोती हुई मालूम हुई। क्या मनीराम ने उसका वह अपमान न किया होता तो वह हड़ताल के दिन इतना ज़ोर लगाती? उसके अभिमान ने कहा, हाँ हाँ ज़रूर लगाती। ये विचार बहुत पहले उसके मन में आया था। धनीराम को हानि होती है तो हो, इस भय से वह कर्तव्य का त्याग क्यों करे? जब वह अपना सर्वस्व इस उद्योग के लिए होम करने को तुली हुई है तो दूसरों के लाभ हानि की उसे क्या चिंता हो सकती है? इस तरह मन को समझाकर उसने संध्या समाप्त की और नीचे उतरी थी कि लाला समरकांत आकर खड़े हो गए। उनके मुख पर विषाद की रेखा झलक रही थी और ओठ इस तरह फड़क रहे थे मानो मन का आवेश बाहर निकलने के लिए विकल हो रहा है। सुखदा ने पूछा, आप कुछ घबराए हुए हैं दादाजी, क्या बात है? समरकांत की सारी देह जैसे कांप उठी। आंसुओं के वेग को बलपूर्वक रोकने की चेष्टा करके बोले, एक पुलिस कर्मचारी अभी दुकान पर ऐसी सूचना दे गया है कि क्या कहूँ। ये कहते कहते उनका कंठस्वर जैसे गहरे जल में डुबकियाँ खाने लगा। सुखदा ने आशंकित होकर पूछा, तो कहिए ना क्या कह गया है? हरिद्वार में तो सब कुशल है। समरकांत ने उसकी आशंकाओं को दूसरी ओर बहकते देख जल्दी से कहा, नहीं नहीं, उधर की कोई बात नहीं, तुम्हारे विषय में था, तुम्हारी गिरफ्तारी का वारंट निकल गया है। सुखदा ने हंसकर कहा, अच्छा मेरी गिरफ्तारी का वारंट है तो उसके लिए आप इतना क्यों घबरा रहे हैं? मगर आखिर मेरा अपराध क्या है? समरकांत ने मन को संभाल कर कहा, यही हड़ताल है। आज अफसरों की सलाह हुई है और वहाँ यही निश्चय हुआ कि तुम्हें और चौधरियों को पकड़ लिया जाए। इनके पास दमन ही एक दवा है। असंतोष के कारणों को दूर न कर सकेंगे, बस पकड़ धकड़ से काम लेंगे। जैसे कोई माता भूख से रोते बालक को पीट कर चुप कराना चाहे। सुखदा शांत भाव से बोली, जिस समाज का आधार ही अन्याय पर हो, उसकी सरकार के पास दमन के सिवा और क्या दवा हो सकती है? लेकिन इससे कोई ये ना समझे कि यह आंदोलन दब जाएगा। उसी तरह जैसे कोई गेंद टक्कर खाकर और ज़ोर से उछलती है, जितनी ही ज़ोर से टक्कर होगी, उतने ही ज़ोर की प्रतिक्रिया भी होगी।
एक क्षण के बाद उसने उत्तेजित होकर कहा, मुझे गिरफ़्तार कर लें। उन लाखों गरीबों को कहाँ ले जाएँगे जिनकी आहें आसमान तक पहुँच रही है। यही आहें एक दिन किसी ज्वालामुखी की भांति फटकर सारे समाज और समाज के साथ सरकार को भी विध्वंस कर देगी। अगर किसी की आँखें नहीं खुलती तो ना खुलें, मैंने अपना कर्तव्य पूरा कर दिया। एक दिन आएगा जब आज के देवता कल कंकड़ पत्थर की तरह उठा उठाकर गलियों में फेंक दिए जाएँगे और पैरों से ठुकराए जाएँगे। मेरे गिरफ़्तार हो जाने से चाहे कुछ दिनों के लिए अधिकारियों के कानों में हाहाकार की आवाज़ें न पहुँचे, लेकिन वह दिन दूर नहीं जब यही आँसू चिंगारी बनकर अन्याय को भस्म कर देंगे। इसी राख से वह अग्नि प्रज्वलित होगी जिसकी आंदोलित शिखाएँ आकाश तक को हिला देंगी। समरकांत पर इस प्रलाप का कोई असर न हुआ। वह इस संकट को टालने का उपाय सोच रहे थे। डरते डरते बोले, एक बात कहूँ बहू, बुरा मत मानो, जमानत। सुखदा ने त्योरियाँ बदल कर कहा, नहीं, कदापि नहीं, मैं क्यों जमानत लूँ? क्या इसलिए कि अब मैं कभी जबान न खोलूँगी, अपनी आँखों पर पट्टी बाँध लूँगी, अपने मुँह पर जाली लगवा लूँगी? इससे तो यही अच्छा है मैं अपनी आँखें फोड़ लूँ, जबान कटवा दूँ। समरकांत की सहिष्णुता अब सीमा तक पहुँच चुकी थी। गरज कर बोले, अगर तुम्हारी जबान काबू में नहीं है तो कटवा लो। मैं अपने जीते जी ये नहीं देख सकता कि मेरी बहू गिरफ़्तार की जाए और मैं बैठा देखूँ। तुमने हड़ताल करने के लिए मुझसे पूछ क्यों न लिया? तुम्हें अपने नाम की लाज न हो, मुझे तो है। मैंने जिस मर्यादा की रक्षा के लिए अपने बेटे को त्याग दिया, उस मर्यादा को मैं तुम्हारे हाथों न मिटने दूँगा। बाहर से मोटर का हॉर्न सुनाई दिया। सुखदा के कान खड़े हो गए। वह आवेश में द्वार की ओर चली। फिर दौड़कर मुन्ने को नैना की गोद से लेकर उसे हृदय से लगाए हुए अपने कमरे में जाकर अपने आभूषण उतारने लगी। समरकांत का सारा क्रोध कच्चे रंग की भांति पानी पड़ते ही उड़ गया। लपक कर बाहर आए और आकर घबराए हुए बोले, बहू डिप्टी आ गया। मैं जमानत देने जा रहा हूँ। मेरी इतनी याचना स्वीकार करो। थोड़े दिन का मेहमान हूँ, मुझे मर जाने दो, फिर जो कुछ जी में आए करना। सुखदा कमरे के द्वार पर आकर दृढ़ता से बोली, मैं जमानत न दूँगी, न इस मामले की पैरवी करूँगी, मैंने कोई अपराध नहीं किया। समरकांत ने जीवन भर में कभी हार न मानी थी, पर आज वह इस अभिमानी रमणी के सामने परास्त खड़े थे। उनके शब्दों ने जैसे उसके मुँह पर जाली लगा दी। उन्होंने सोचा, स्त्रियों को संसार अबला कहता है, कितनी बड़ी मूर्खता है। मनुष्य जिस वस्तु को प्राणों से भी प्रिय समझता है, वह स्त्री की मुट्ठी में है। उन्होंने विनय के साथ कहा, लेकिन अभी तुमने भोजन भी तो नहीं किया, खड़ी मुँह क्या ताकती है नैना, क्या भंग खा गई है? जा बहू को खाना खिला दे। अरे ओ मेहरा मेहरा, ये ससुरा न जाने कहाँ मर रहा। समय पर एक भी आदमी नज़र नहीं आता। तू बहू को ले जा रसोई में नैना, मैं कुछ मिठाई लेता हूँ। साथ साथ कुछ खाने को तो ले जाना ही पड़ेगा। कहार ऊपर बिछावन लगा रहा था, दौड़ा हुआ आकर खड़ा हो गया। समरकांत ने उसे ज़ोर से एक धौल मारकर कहा, कहाँ था तू? इतनी देर से पुकार रहा हूँ, सुनता नहीं। किसके लिए बिछावन लगा रहा है ससुर? बहू जा रही है, जा दौड़ कर बाज़ार से अच्छी मिठाई ला, चौक वाली दुकान से लाना।
सुखदा आग्रह के साथ बोली, मिठाई की मुझे बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और न कुछ खाने की इच्छा है। कुछ कपड़े लिए जाती हूँ, वही मेरे लिए काफ़ी है। बाहर से आवाज़ आई, सेठ जी, देवी जी को जल्द भेजिए, देर हो रही है। समरकांत बाहर आए और अपराधी की भांति खड़े हो गए। डिप्टी दोहरे बदन का रोबदार पर हंसमुख आदमी था, जो और किसी विभाग में अच्छी जगह न पाने के कारण पुलिस में चला आया था। अनावश्यक अशिष्टता से उसे घृणा थी और यथासाध्य रिश्वत न लेता था। पूछा, कहिए क्या राय हुई? समरकांत ने हाथ बाँध कर कहा, कुछ नहीं सुनती हुजूर, समझा कर हार गया, और मैं उसे क्या समझाऊं? मुझे वो समझती ही क्या है। अब तो आप लोगों की दया का भरोसा है। मुझसे जो खिदमत कही है उसके लिए हाजिर हूँ। जेलर साहब से तो आपका रब्त जब्त होगा ही, उन्हें भी समझा दीजिए, कोई तकलीफ़ न होने पाए। मैं किसी तरह भी बाहर नहीं हूँ, नाजुक मिजाज औरत है हुजूर। डिप्टी ने सेठ जी को बराबर की कुर्सी पर बैठाते हुए कहा, सेठ जी, ये बातें उन मामलों में चलती है जहाँ कोई काम बुरी नीयत से किया जाता है। देवी जी अपने लिए कुछ नहीं कर रही हैं, उनका इरादा नेक है, वह हमारे गरीब भाइयों के हक के लिए लड़ रही है, उन्हें किसी तरह की तकलीफ़ न होगी। नौकरी से मजबूर हूँ, वरना ये देवियाँ तो इस लायक हैं, इनके कदमों पर सिर रखें। खुदा ने सारी दुनिया की नेमतें दे रखी हैं, मगर उन सब पर लात मार दी और हक के लिए सब कुछ झेलने को तैयार हैं। इसके लिए गुर्दा चाहिए साहब, मामूली बात नहीं है। सेठ जी ने संदूक से दस अशरफियाँ निकाली और चुपके से डिप्टी की जेब में डालते हुए बोले, ये बच्चों की मिठाई खाने के लिए है। डिप्टी ने अशरफियाँ जेब से निकालकर मेज पर रख दी और बोला, आप पुलिस वालों को बिल्कुल जानवर ही समझते हैं कि सेठ जी, क्या लाल पगड़ी सिर पर रखना ही इंसानियत का खून करना है? मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, देवी जी को तकलीफ़ न होने पाएगी। तकलीफ़ उन्हें दी जाती है तो जो दूसरों को तकलीफ़ देते हैं, जो गरीबों के हक के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दें, उसे अगर कोई सताए तो वह इंसान नहीं, हैवान भी नहीं, शैतान है। हमारे सीख में ऐसे आदमी हैं और कसरत से हैं। मैं खुद फरिश्ता नहीं हूँ, लेकिन ऐसे मामले में पान तक खाना हराम समझता हूँ। मंदिर वाले मामले में देवी जी जिस दिलेरी से मैदान में आकर गोलियों के सामने खड़ी हो गई थी, वह उन्हीं का काम था। सामने सड़क पर जनता का समूह प्रतिक्षण बढ़ता जाता था। बार बार जय जयकार की ध्वनि उठ रही थी। स्त्री और पुरुष देवी जी के दर्शन को भागे चले आते थे। भीतर नैना और सुखदा में समर छिड़ा हुआ था। सुखदा ने थाली सामने से हटाकर कहा, मैंने कह दिया मैं कुछ न खाऊँगी। नैना ने उसका हाथ पकड़कर कहा, दो चार कौर ही खा लो भाभी, तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ, फिर न जाने ये दिन कब आए। उसकी आँखें सजल हो गई। सुखदा निष्ठुरता से बोली, तुम मुझे व्यर्थ में दिक कर रही हो बीबी, मुझे अभी बहुत सी तैयारियाँ करनी है और उधर डिप्टी जल्दी मचा रहा है। देखती नहीं हो द्वार पर डोली खड़ी है, इस वक्त खाने की किसे सूझती है।
नैना प्रेम विहल कंठ से बोली, तुम अपना काम करती रहो, मैं तुम्हें कौर बनाकर खिलाती जाऊँगी। जैसे माता खेलते बच्चे के पीछे दौड़ दौड़ कर उसे खिलाती है, उसी तरह नैना भाभी को खिलाने लगी। सुखदा कभी उस अलमारी के पास जाती, कभी उस संदूक के पास। किसी संदूक से सिंदूर की डुबिया निकालती, किसी से साड़ियाँ। नैना एक कौर खिलाकर फिर थाल के पास जाती और दूसरा कौर लेकर दौड़ती। सुखदा ने पाँच छह कौर खाकर कहा, बस अब पानी पिला दे। नैना ने उसके मुँह के पास कौर ले जाकर कहा, बस यही और ले लो मेरी अच्छी भाभी। सुखदा ने मुँह खोल दिया और ग्रास के साथ आँसू भी पी गई। बस एक और, अब एक और भी नहीं, मेरी खातिर। सुखदा ने ग्रास ले लिया। पानी भी दोगी या खिलाती ही जाओगी? बस एक ग्रास भैया के नाम का और ले लो, ना किसी तरह नहीं। नैना की आँखों में आँसू थे, प्रत्यक्ष सुखदा की आँखों में भी आँसू थे, मगर छिपे हुए। नैना शोक से विहल थी। सुखदा उसे मनोबल से दबाए हुए थी। वह एक बार निष्ठुर बनकर चलते चलते नैना के मोहबंधन को तोड़ देना चाहती थी। पहने शब्दों से हृदय के चारों ओर खाई खोद देना चाहती थी। मोह और शोक और वियोग व्यथा के आक्रमणों से उसकी रक्षा करने के लिए पर नैना की छलछलाती हुई आँखें, कांपते हुए होठ व विनयदीन मुखश्री उसे निरशस्त्र किए देती थी। नैना ने जल्दी जल्दी पान के बीड़े लगाए और भाभी को खिलाने लगी तो उसके दबे हुए आँसू फव्वारे की तरह उबल पड़े। मुँह ढांप कर रोने लगी, सिसकियाँ और गहरी होकर कंठ तक जा पहुँची। सुखदा ने उसे गले लगाकर सजल शब्दों में कहा, क्यों रोती हो बीबी? बीच बीच में मुलाकात तो होती ही रहेगी। जेल में मुझसे मिलने आना तो खूब अच्छी अच्छी चीज़ें बनाकर लाना। दो चार महीने में तो फिर आ ही जाऊँगी। नैना ने जैसे डूबती हुई नाव पर से कहा, मैं ऐसी अभागिन हूँ कि आप तो डूबी ही थी, तुम्हें भी ले डूबी। ये शब्द फोड़े की तरह उसी समय से उसके हृदय में टीस रहे थे जब से उसने सुखदा की गिरफ्तारी की खबर सुनी थी, और यह टीस उसकी मोहवेदना को और भी दुर्दांत बना रही थी। सुखदा ने आश्चर्य से उसके मुँह की ओर देखकर कहा, ये तुम क्या कह रही हो बीबी? क्या तुमने पुलिस बुलाई है? नैना ने ग्लानि से भरे कंठ से कहा, ये पत्थर की हवेली वालों का कुचक्र है। सेठ धनीराम शहर में इसी नाम से प्रसिद्ध थे। मैं किसी को गालियाँ नहीं देती, पर उनका किया उनके आगे आएगा। जिस आदमी के लिए मुँह से आशीर्वाद न निकलता हो, उसका जीना व्यर्थ है। सुखदा ने उदास होकर कहा, उनका इसमें क्या दोष है बीबी? ये सब हमारे समाज का, हम सबों का दोष है। अच्छा जाओ, अब विदा हो जाए। वादा करो मेरे जाने पर रोगी नहीं। नैना ने उसके गले से लिपट कर सूजी हुई लाल आँखों से मुस्कुरा कर कहा, नहीं रोऊँगी भाभी। अगर मैंने सुना तुम रो रही हो तो मैं अपनी सज़ा बढ़वा लूँगी। भैया को यह समाचार देना ही होगा। तुम्हारी जैसी इच्छा हो करो, अम्मा को, को समझाती रहना। उनके पास कोई आदमी भेजा गया या नहीं? उन्हें बुलाने से और देर हो जाती, घंटों न छोड़ती। सुनकर दौड़ी आएँगी। हाँ आएँगी तो, पर रोएँगी नहीं। उनका प्रेम आँखों में है, हृदय तक उसकी जड़ नहीं पहुँचती।
दोनों द्वार की ओर चली। नैना ने मुन्ने को माँ की गोद से उतारकर प्यार करना चाहा, पर वह न उतरा। नैना से बहुत हिला था, पर आज वह अबोध आँखों से देख रहा था, माता कहीं जा रही हैं, उसकी गोद से कैसे उतरे? उसे छोड़कर वह चली जाएगी तो बेचारा क्या कर लेगा? नैना ने उसका चुम्बन लेकर कहा, बालक बड़े निर्दयी होते हैं। सुखदा ने मुस्कुराकर कहा, लड़का किसका है? द्वार पर पहुंचकर फिर दोनों गले मिली। समरकांत भी ड्योढ़ी पर खड़े थे। सुखदा ने उनके चरणों पर सिर झुकाया। उन्होंने कांपते हुए हाथों से उसे उठाकर आशीर्वाद दिया। मुन्ने को कलेजे से लगाकर फूट फूट कर रोने लगे। यह सारे घर को रोने का सिग्नल था। आँसू तो पहले से ही निकल रहे थे। वह मूक रुदन अब जैसे बंधनों से मुक्त हो गया। शीतल, धीर, गंभीर बुढ़ापा जब विहल हो जाता है तो मानो पिंजरे के द्वार खुल जाते हैं और पक्षियों को रोकना असंभव हो जाता है। जब सत्तर वर्ष तक संसार के समर में जमा रहने वाला नायक हथियार डाल दे तो रंगरूटों को कौन रोक सकता है? सुखदा मोटर में बैठी जय जयकार की ध्वनि हुई, फूलों की वर्षा की गई। मोटर चल दी। हजारों आदमी मोटर के पीछे दौड़ रहे थे और सुखदा हाथ उठाकर उन्हें प्रणाम करती जाती थी। ये श्रद्धा, ये प्रेम, ये सम्मान क्या धन से मिल सकता है या विद्या से? इसका केवल एक ही साधन है और वह है सेवा। और सुखदा को अभी इस क्षेत्र में आए हुए ही कितने दिन थे। सड़क के दोनों ओर नर नारियों की दीवार खड़ी थी और मोटर मानो उनके हृदय को कुचलती मसलती जा रही थी। सुखदा के हृदय में गर्व न था, उल्लास न था, द्वेष न था, केवल वेदना थी। जनता की इस दयनीय दशा पर, इस अधोगति पर जो डूबती हुई दशा में तिनके का सहारा पाकर भी कृतार्थ हो जाती है। कुछ देर के बाद सड़क पर सन्नाटा था। सावन की निद्रा सी काली रात संसार को अपने आंचल में सुला रही थी और मोटर अनंत में स्वप्न की भांति उड़ी चली जाती थी। केवल देह में ठंडी हवा लगने से गति का ज्ञान होता था। इस अंधकार में सुखदा के अंतर्स्थल में एक प्रकाश सा उदय हुआ। कुछ वैसा ही प्रकाश जो हमारे जीवन की अंतिम घड़ियों में उदय होता है, जिसमें मन की सारी कालिमाएँ, सारी ग्रंथियाँ, सारी विषमताएँ अपने यथार्थ रूप में नजर आने लगती हैं। तब हमें मालूम होता है जिसे हमने अंधकार में काला देव समझा था वह केवल तृण का ढेर था, जिसे काला नाग समझा था वह रस्सी का एक टुकड़ा था। आज उसे अपनी पराजय का ज्ञान हुआ। अन्याय के सामने नहीं, असत्य के सामने नहीं, बल्कि त्याग और सेवा के सामने। इसी सेवा और त्याग के पीछे तो उसका पति से मतभेद हुआ था, जो अंत में वियोग का कारण हुआ। उन सिद्धांतों से अभक्ति रखते हुए भी वह उनकी ओर खिंचती चली जाती थी और आज वह अपने पति की अनुगामिनी थी। उसे अमर के उस पत्र की याद आई जो उसने शांति कुमार के पास भेजा था और पहली बार पति के प्रति क्षमा का भाव उसके मन में प्रस्फुटित हुआ। इस क्षमा में दया नहीं, सहानुभूति थी, सहयोगिता थी।
अब दोनों एक ही मार्ग के पथिक हैं, एक ही आदर्श के उपासक हैं। उनमें कोई भेद नहीं, कोई वैषम्य नहीं। आज पहली बार उसका अपने पति से आत्मिक सामंजस्य हुआ। जिस देवता को अमंगलकारी समझा था, उसकी आज धूप दीप से पूजा कर रही थी। सहसा मोटर रुकी और डिप्टी ने उतरकर सुखदा से कहा, देवी जी, जेल आ गया, मुझे क्षमा कीजिए। सुखदा ऐसी प्रसन्न थी मानो अपने जीवन धन। अमरकांत को ज्यों ही मालूम हुआ कि सलीम यहाँ का अफसर होकर आया है, वह उससे मिलने चला। समझा खूब गपशप होगी। ये ख्याल तो आया कहीं उसमें अफसरी की बू न आ गई हो, लेकिन पुराने दोस्त से मिलने की उत्कंठा को न रोक सका। बीस पच्चीस मील का पहाड़ी रास्ता था। ठंड खूब पड़ने लगी थी। आकाश कोहरे की धुंध से मटियाला हो रहा था और उस धुंध में सूर्य जैसे टटोल टटोल कर रास्ता ढूंढता हुआ चला जाता था। कभी सामने आ जाता, कभी छिप जाता। अमर दोपहर के बाद चला था। उसे आशा थी तो दिन रहते पहुँच जाऊँगा, किंतु दिन ढलता जाता था और मालूम नहीं अभी कितना रास्ता बाकी है। उसके पास केवल एक देसी कंबल था। कहीं रात हो गई तो किसी वृक्ष के नीचे टिकना पड़ जाएगा। देखते ही देखते सूर्यदेव अस्त भी हो गए। अंधेरा जैसे मुँह खोले संसार को निगलने चला आ रहा था। अमर ने कदम और तेज किए। शहर में दाखिल हुआ तो आठ बज गए थे। सलीम उस वक्त क्लब से लौटा था। खबर पाते ही बाहर निकल आया, मगर उसकी सजधज देखी तो झिझका और गले मिलने के बदले हाथ बढ़ा दिया। अर्दली सामने ही खड़ा था। उसके सामने इस देहाती से किसी प्रकार घनिष्ठता का परिचय देना बड़े साहस का काम था। उसे अपने सजे हुए कमरे में भी न ले जा सका। अहाते में छोटा सा बाग था। एक वृक्ष के नीचे उसे ले जाकर उसने कहा, ये तुमने क्या धज बना रखी है जी? इतने होश कब से हो गए? वाह रे आपका कुर्ता, मालूम होता है डाक का थैला है। और ये डाबलूश जूता किस दसावर से मंगवाया है? मुझे डर है कहीं बेगार में न धर लिए जाओ। अमर वहीं ज़मीन पर बैठ गया और बोला, कुछ खातिर तवाज़ो तो की नहीं, उल्टे और फटकार सुनाने लगे। देहातियों में रहता हूँ, जेंटलमैन बनूँ तो कैसे निभाओ? तुम खूब आए भाई कभी कभी गपशप हुआ करेगी। उधर की खैर अफियत कहो। ये तुमने नौकरी क्या कर ली? डटकर कोई रोज़गार करते? सूझी भी तो गुलामी। सलीम ने गर्व से कहा, गुलामी नहीं है जनाब, हुकूमत है। दस पाँच दिन में मोटर आई जाती है, फिर देखना किस शान से निकलता हूँ। मगर तुम्हारी ये हालत देखकर दिल टूट गया, तुम्हें यह भेस छोड़ना पड़ेगा। अमर के आत्मसम्मान को चोट लगी। बोला, मेरा ख्याल था और है कि कपड़े महज जिस्म की हिफाजत के लिए हैं, शान दिखाने के लिए नहीं।
सलीम ने सोचा, कितनी लचर सी बात है। देहातियों के साथ रहकर अक्ल भी खो बैठा। बोला, खाना भी तो महज जिस्म की परवरिश के लिए खाया जाता है, तो सूखे चने क्यों नहीं चबाते? सूखे गेहूं क्यों नहीं फाँकते? क्यों हलवा और मिठाई उड़ाते हो? मैं सूखे चने ही चबाता हूँ। झूठे हो। सूखे चनों पर ही यह सीना निकल आया है। मुझसे ड्योढ़े हो गए, मैं तो शायद पहचान भी न सकता। जी हाँ, ये सूखे चनों की ही बरकत है। ताकत साफ हवा और संयम में है। हलवा पूड़ी से ताकत नहीं होती, सीना नहीं निकलता, पेट निकल आता है। पच्चीस मील पैदल चला आ रहा हूँ। हैदम, ज़रा पाँच ही मील चलो मेरे साथ। माफ़ कीजिए, किसी ने कहा है बड़ी रानी तो आओ पीसो मेरे साथ। तुम्हें पीसना मुबारक हो। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अब तो आए हो, खुद ही देख लोगे। मैंने ज़िंदगी का जो नक्शा दिल में खींचा था उसी पर अमल कर रहा हूँ। स्वामी आत्मानंद के आ जाने से काम में और भी सहूलियत हो गई है। ठंड ज़्यादा थी। सलीम को मजबूर मजबूर होकर अमरकांत को अपने कमरे में लाना पड़ा। अमर ने देखा कमरे में गद्देदार कोच है, पीतल के गमले हैं, ज़मीन पर कालीन है, मध्य में संगमरमर की गोल मेज़ है। अमर ने दरवाजे पर जूते उतार दिए और बोला, किवाड़ बंद कर दूं, नहीं कोई देख ले तो तुम्हें शर्मिंदा होना पड़े। तुम साहब ठहरे। सलीम पते की बात सुनकर झेप गया। बोला, कुछ ना कुछ ख्याल तो होता ही है भाई, हालांकि मैं फैशन का गुलाम नहीं हूँ। मैं भी सादी ज़िंदगी बसर करना चाहता था, लेकिन अब्बा जान की फरमाइश कैसे टालता। प्रिंसिपल तक कहते थे तुम पास नहीं हो सकते, लेकिन रिजल्ट निकला तो सब दंग रह गए। तुम्हारे ही ख्याल से मैंने ये ज़िला पसंद किया। कल तुम्हें कलेक्टर ले जाऊंगा। अभी मिस्टर गजनवी से तो तुम्हारी मुलाकात न होगी। बड़ा शौकीन आदमी है, मगर दिल का साफ। पहली ही मुलाकात में उससे मेरी बेतकल्लुफ़ी हो गई। चालीस के करीब होंगे, मगर कंपेबाजी नहीं छोड़ी। अमर के विचार में अफसरों को सच्चरित होना चाहिए था। सलीम सच्चरित का कायल न था। दोनों मित्रों में बहस हो गई। सलीम ने कहा, खुश्क आदमी कभी अच्छा अफसर नहीं हो सकता। अमर बोला, सच्चरित होने के लिए खुश्क होना ज़रूरी नहीं। मैंने तो मुल्लाओं को हमेशा खुश्क ही देखा। अफसरों के लिए महज कानून की पाबंदी काफ़ी नहीं। मेरे ख्याल में तो थोड़ी सी कमज़ोरी इंसान का जेवर है। मैं ज़िंदगी में तुमसे ज़्यादा कामयाब रहा। मुझे दावा है कि मुझसे कोई नाराज़ नहीं है। तुम अपनी बीवी तक को खुश न रख सके। मैं इस मुल्लापन को दूर से सलाम करता हूँ। तुम किसी ज़िले के अफसर बना दिए जाओ तो एक दिन न रह सको, किसी को खुश न रख सकोगे। अमर ने बहस को तूल देना उचित न समझा, क्योंकि बहस में वह बहुत गर्म हो जाया करता था। भोजन का समय आ गया। सलीम ने एक शॉल निकालकर अमर को उड़ा दी। एक रेशमी स्लीपर उसे पहनने को दिया। फिर दोनों ने भोजन किया। एक मुद्दत के बाद अमर को ऐसा स्वादिष्ट भोजन मिला। मांस तो उसे न खाया, लेकिन और सब चीज़ें मज़े से खाई।
सलीम ने पूछा, जो चीज़ खाने की थी वह तो आपने निकाल कर रख दी। अमर ने अपराधी भाव से कहा, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन भीतर से इच्छा नहीं होती। और कहो, वहाँ की क्या खबरें हैं? कहीं शादी वादी ठीक हुई? इतनी कसर बाकी है, उसे भी पूरा कर लो। सलीम ने चुटकी ली, मेरी शादी की फ़िक्र छोड़ो, पहले ये बताओ सकीना से तुम्हारी शादी कब हो रही है? वे बेचारी तुम्हारी इंतज़ार में बैठी हुई है। अमर का चेहरा फीका पड़ गया। ये ऐसा प्रश्न था जिसका उत्तर देना उसके लिए संसार में सबसे मुश्किल काम था। मन की जिस दशा में वह सकीना की ओर लपका था, वह दशा अब न रही थी। तब सुखदा उसके जीवन में एक बाधा के रूप में खड़ी थी। दोनों की मनोवृत्तियों में कोई मेल न था। दोनों जीवन को भिन्न भिन्न कोण से देखते थे। एक में भी यह सामर्थ्य न था कि वह दूसरे को हम ख्याल बना लेता, लेकिन अब वह हालत न थी। किसी देवी विधान ने उनके सामाजिक बंधन को और कसकर उनकी आत्माओं को मिला दिया था। अमर को पता नहीं सुखदा ने उसे क्षमा प्रदान की या नहीं, लेकिन वह अब सुख, सुखदा का उपासक था। उसे आश्चर्य होता था कि विलासिनी सुखदा ऐसी तपस्विनी क्यों कर हो गई, और यह आश्चर्य उसके अनुराग को दिन दिन प्रबल करता जाता था। उसे अब अपने उस असंतोष का कारण अपनी ही अयोग्यता में छिपा हुआ मालूम होता था। अगर वह अब सुखदा को कोई पत्र न लिख सका तो इसके दो कारण थे, एक तो लज्जा और दूसरे अपने पराजय की कल्पना। शासन का यह पुरुषोचित भाव मानो उसका परिहास कर रहा था। सुखदा स्वच्छंद रूप से अपने लिए नया मार्ग निकाल सकती है, उसकी उसे लेश मात्र भी आवश्यकता नहीं है। यह विचार उसके अनुराग की गर्दन को जैसे दबा देता था। वह अब अधिक से अधिक उसका अनुगामी हो सकता है। सुखदा उसे समर क्षेत्र में जाते समय केवल केसरिया तिलक लगाकर संतुष्ट नहीं है, वह उससे पहले समर में जा कूदी है। यह भाव उसके आत्मगौरव को चोट पहुंचाता था। उसने सिर झुकाकर कहा, मुझे अब तजुर्बा हो रहा है कि मैं औरतों को खुश नहीं रख सकता। मुझमें वह लियाकत ही नहीं है। मैंने तय कर लिया है कि सकीना पर जुल्म न करूंगा। तो कम से कम अपना फैसला उसे लिख तो देते। अमर ने हसरत भरी आवाज़ से कहा, ये काम इतना आसान नहीं है सलीम जितना तुम समझते हो। उसे याद करके मैं अब भी बेताब हो जाता हूँ। उसके साथ मेरी ज़िंदगी जन्नत बन जाती। उसकी इस वफा पर मर जाने को जी चाहता है कि अभी तक। ये कहते कहते अमर का कंठस्वर भारी हो गया। सलीम ने एक क्षण के बाद कहा, मान लो मैं उसे अपने साथ शादी करने पर राज़ी कर लूँ तो तुम्हें नागवार होगा? अमर को आंखें सी मिल गई। नहीं भाईजान, बिल्कुल नहीं। अगर तुम उसे राज़ी कर सको तो मैं समझूंगा तुमसे ज़्यादा खुशनसीब आदमी दुनिया में नहीं। लेकिन तुम मजाक कर रहे हो। तुम किसी नवाबजादी से शादी करने का ख्याल कर रहे होगे।
दोनों खाना खा चुके और हाथ धोकर दूसरे कमरे में लेटे। सलीम ने हुक्के का कश लगाकर कहा, क्या तुम समझते हो मैं मजाक कर रहा हूँ? उस वक्त मैंने ज़रूर मजाक किया था, लेकिन इतने दिनों में मैंने उसे खूब परखा। उस वक्त तुम उससे न मिल जाते तो इसमें ज़रा भी शक नहीं कि इस वक्त कहीं और होती। तुम्हें पाकर उसे फिर किसी की ख्वाहिश नहीं रही। तुमने उसे कीचड़ से निकालकर मंदिर की देवी बना दिया और देवी की जगह बैठकर वह सचमुच देवी हो गई। अगर तुम उससे शादी कर सकते हो तो शौक से कर लो, मैं तो मस्त हूँ ही, दिलचस्पी का दूसरा सामान तलाश कर लूँगा। लेकिन तुम न करना चाहो तो मेरे रास्ते से हट जाओ। फिर अब तो तुम्हारी बीवी तुम्हारे ही पंथ में आ गई, अब तुम्हारे लिए उससे मुंह फेरने का कोई सबब नहीं है। अमर ने हुक्का अपनी तरफ खींच कर कहा, मैं बड़े शौक से तुम्हारे रास्ते से हट जाता हूँ, लेकिन एक बात बतला दो, तुम सकीना को भी दिलचस्पी की चीज़ समझ रहे हो या उसे दिल से प्यार करते हो? सलीम उठ बैठा, देखो अमर, मैंने तुमसे कभी पर्दा नहीं रखा, इसलिए आज भी पर्दा न रखूँगा। सकीना प्यार करने की चीज़ नहीं, पूजने की चीज़ है। कम से कम मुझे वह ऐसी ही मालूम होती है। मैं कसम तो नहीं खाता कि उससे शादी हो जाने पर मैं कंठी माला पहन लूँगा, लेकिन इतना जानता हूँ कि उसे पाकर मैं ज़िंदगी में कुछ कर सकूँगा। अब तक मेरी ज़िंदगी सैलानीपन में गुजरी है, वह मेरी बहती हुई नाव का लंगर होगी। इस लंगर के बगैर नहीं जानता मेरी नाव किस भंवर में पड़ जाएगी। मेरे लिए ऐसी औरत की ज़रूरत है जो मुझ पर हुकूमत करे, मेरी लगाम को खींचती रहे। अमर को अपना जीवन इसलिए भार था कि वह अपनी स्त्री पर शासन न कर सकता था। सलीम ऐसी स्त्री चाहता था जो उस पर शासन करे, और मज़ा यह था कि दोनों एक सुंदरी में मनोनीत लक्षण देख रहे थे। अमर ने कौतूहल से कहा, मैं तो समझता हूँ सकीना में वह बात नहीं है जो तुम चाहते हो। सलीम जैसे गहराई में डूबकर बोला, तुम्हारे लिए नहीं है मगर मेरे लिए है। वह तुम्हारी पूजा करती है, मैं उसकी पूजा करता हूँ। इसके बाद कोई दो ढाई बजे रात तक दोनों में इधर उधर की बातें होती रहीं। सलीम ने उस नए आंदोलन की चर्चा की जो उसके सामने शुरू हो चुका था, और ये भी कहा कि उसके सफल होने की आशा नहीं है, संभव है मामला तूल खींचे। अमर ने विस्मय के साथ कहा, तब तो यूं कहो सुखदा ने वहां नई जान डाल दी। तुम्हारी सास ने अपनी सारी जायदाद सेवाश्रम के नाम वक्फ कर दी। अच्छा, और तुम्हारे पिदर बुजुर्गवार भी अब कौमी कामों में शरीक होने लगे हैं। तब तो वहाँ पूरा इंकलाब हो गया। सलीम तो सो गया, लेकिन अमर दिन भर का थका होने पर भी नींद को न बुला सका। वह जिन बातों की कल्पना भी न कर सकता था वह सुखदा के हाथों पूरी हो गई। मगर कुछ भी हो, वही अमीरी ज़रा बदली हुई सूरत में। नाम की लालसा है और कुछ नहीं। मगर फिर उसने अपने को धिक्कारा, तुम किसी के अंतःकरण की बात क्या जानते हो? आज हजारों आदमी राष्ट्र की सेवा में लगे हुए हैं। कौन कह सकता है कौन स्वार्थी कौन सच्चा सेवक। न जाने उसे कब नींद आ गई।
अमरकांत के जीवन में एक नया उत्साह चमक उठा है। ऐसा जान पड़ता है अपनी जीवन यात्रा में वह अब एक नए घोड़े पर सवार हो गया। पहले पुराने घोड़े को एड़ और चाबुक लगाने की ज़रूरत पड़ती थी। ये नया घोड़ा कनौतियाँ खड़ी किए सरपट भागता जाता है। स्वामी आत्मानंद, काशी, पयाग, गूदड़ सभी से उसकी तकरार हो जाती है। इन लोगों के पास वही पुराने घोड़े हैं, दौड़ में पिछड़ जाते हैं। अमर उनकी मंदगति पर बिगड़ता है। इस तरह तो काम नहीं चलने का स्वामी जी, आप काम करते हैं कि मजाक करते हैं? इससे तो कहीं अच्छा था आप सेवाश्रम में बने रहते। आत्मानंद ने अपने विशाल वक्ष को तान कर कहा, बाबा मेरे से अब और नहीं दौड़ा जाता। जब लोग स्वास्थ्य के नियमों पर ध्यान न देंगे तो आप बीमार होंगे, आप मरेंगे। मैं नियम बतला सकता हूँ, पालन करना तो उनके अधीन है। अमरनाथ ने सोचा, ये आदमी जितना मोटा है उतनी ही मोटी इसकी अक्ल भी है। खाने को डेढ़ सेर चाहिए, काम करते ज्वर आता है। इन्हें संन्यास लेने से न जाने क्या लाभ हुआ। उसने आंखों में तिरस्कार भरकर कहा, आपका काम केवल नियम बताना नहीं है, उनसे नियमों का पालन कराना भी है। उनमें ऐसी शक्ति डालिए कि वे नियमों का पालन किए बिना रह ही ना सकें। उनका स्वभाव ही ऐसा हो जाए। मैं आज पिचौरा से निकला, गांव में जगह जगह कूड़े के ढेर दिखाई दिए। आप कल उसी गांव से हो आए हैं, क्यों कूड़ा साफ नहीं कराया क्या? आप खुद फावड़ा लेकर क्यों नहीं पिल पड़े? गेरुए वस्त्र लेने से ही आप समझते हैं लोग आपकी शिक्षा को देववाणी समझेंगे? आत्मानंद ने सफाई दी, मैं कूड़ा साफ करने लगता तो सारा दिन पिचौरा में ही लग जाता। मुझे पाँच छः गांवों का दौरा करना था। ये आपका कोरा अनुमान है। मैंने सारा कूड़ा आध घंटे में साफ कर दिया। मेरा फावड़ा हाथ में लेने की देर थी, सारा गांव जमा हो गया और बात की बात में सारा गांव झक हो गया। फिर वह गूदड़ चौधरी की ओर फिरा, तुम भी दादा अब काम में ढिलाई कर रहे हो। मैंने कल एक पंचायत में लोगों को शराब पीते पकड़ा। सोताड़े की बात है, किसी को मेरे आने की खबर तो थी नहीं। लोग आनंद में बैठे हुए और बोतलें सरपंच महोदय के सामने रखी थी। मुझे देखते ही तुरंत बोतलें उठा दी गई और लोग गंभीर बनकर बैठ गए। मैं दिखावा नहीं चाहता, ठोस काम जाता हूँ। अमर ने अपनी लगन, उत्साह, आत्मबल और कर्मशीलता से अपने सभी सहयोगियों में सेवा भाव उत्पन्न कर दिया था और उन पर शासन भी करने लगा था। सभी उसका रौब मानते थे, उसके गुलाम थे। चौधरी ने बिगड़ कर कहा, तुमने कौन गांव बताया? सोताड़ा? मैं आज ही उसके चौधरी को बुलाता हूँ। वही हरखलाल है, जन्म का पियक्कड़, दो दफे सजा काट आया है। मैं आज ही उसे बुलाता हूँ। अमर ने जांघ पर हाथ पटक कर कहा, फिर वही डांट फटकार की बात। ओ दादा, डांट फटकार से कुछ ना होगा, दिलों में बैठिए। ऐसी हवा फैला दीजिए कि ताड़ी शराब से लोगों को घृणा हो जाए। आप दिन भर अपना काम करेंगे और चैन से सोएंगे तो यह काम हो चुका। ये समझ लो कि हमारी बिरादरी चेत जाएगी तो ब्राह्मण ठाकुर आप ही चेत जाएंगे।
गूदड़ ने हार मानकर कहा तो भैया इतना बूता तो मुझमें नहीं, दिन भर काम करूँ और रात भर दौड़ लगाऊँ। काम न करूँ तो भोजन कहाँ से आए? अमरकांत ने उसे हिम्मत हारते देखकर साहस मुख से कहा, कितना बड़ा पेट है तुम्हारा दादा कि सारे दिन काम करना पड़ता है। अगर इतना बड़ा पेट है तो उसे छोटा करना पड़ेगा। काशी और प्रयाग ने देखा इस वक्त सबके ऊपर फटकार पड़ रही है तो वहाँ से खिसक गए। पाठशाला का समय आ गया था। अमरकांत अपनी कोठनी में किताब लेने गया तो देखा मुन्नी दूध लिए खड़ी है। बोला, मैंने तो कह दिया था मैं दूध न पीऊँगा, फिर क्यों लाई? आज कई दिन से मुन्नी अमर के व्यवहार में एक प्रकार की शुष्कता का अनुभव कर रही थी। उसे देखकर अब उसके मुख पर उल्लास की झलक नहीं आती। उससे अब बिना विशेष प्रयोजन के बोलता भी कम है। उसे ऐसा जान पड़ता है ये मुझसे भागता है। इसका कारण वह कुछ नहीं समझ सकती। ये कांटा उसके मन में कई दिन से खटक रहा है। आज वह इस कांटे को निकाल फेंकेगी। उसने अविचलित भाव से कहा, क्यों क्यों नहीं पियोगे सुनू? अमर पुस्तकों का एक बंडल उठाता हुआ बोला, अपनी इच्छा है, नहीं पीता तुम्हें मैं कष्ट नहीं देना चाहता। मुन्नी ने तिरछी आँखों से देखा, ये तुम्हें कब से मालूम हुआ तुम्हारे लिए दूध लाने में मुझे कष्ट होता है, और अगर किसी को कष्ट उठाने में ही सुख मिलता हो तो? अमर ने हार कर कहा अच्छा भाई झगड़ा ना करो, लाओ पी लूँ। एक ही सांस में सारा दूध कड़वी दवा की तरह पीकर अमर चलने लगा। तो मुन्नी ने द्वार छोड़कर कहा, बिना अपराध के तो किसी को सजा नहीं दी जाती। अमर द्वार पर ठिठक कर बोला, तुम तो जाने क्या बक रही हो, मुझे देर हो रही है। मुन्नी ने विरक्त भाव धारण किया तो मैं तुम्हें रोक तो नहीं रही हूँ, जाते क्यों नहीं? अमर कोठरी से बाहर पाँव न निकाल सका। मुन्नी ने फिर कहा, क्या मैं इतना भी नहीं जानती कि मेरा तुम्हारे ऊपर कोई अधिकार नहीं? तुम आज चाहो तो कह सकते हो, खबरदार मेरे पास मत आना, और मुँह से चाहे न कहते हो, पर व्यवहार से रोज ही कह रहे हो। आज कितने दिन से देख रही हूँ, लेकिन बेहयाई करके आती हूँ, बोलती हूँ, खुशामद करती हूँ। अगर इस तरह आँखें फेरनी थी तो पहले ही से उस तरह क्यों ना रहे? लेकिन मैं क्या बकने लगी, तुम्हें देर हो रही है, जाओ। अमरकांत ने जैसे रस्सी तुड़ाने का ज़ोर लगाकर कहा, तुम्हारी कोई बात मेरी समझ में नहीं आ रही है मुन्नी। मैं तो जैसे पहले रहता था वैसे ही अब रहता हूँ। हाँ, इधर काम अधिक होने से ज़्यादा बातचीत का अवसर नहीं मिलता। मुन्नी ने आँखें नीचे करके गूढ़ भाव से कहा, तुम्हारे मन की बात मैं समझ रही हूँ, लेकिन ये बात नहीं है, तुम्हें भ्रम हो रहा है। अमरकांत ने आश्चर्य से कहा, तुम तो पहेलियों में बातें करने लगी। मुन्नी ने उसी भाव से जवाब दिया, आदमी का मन फिर जाता है तो सीधी बातें भी पहेली सी लगती हैं। फिर वह दूध का खाली कटोरा उठाकर जल्दी से चली। अमरकांत का हृदय मसोसने लगा। मुन्नी जैसे सम्मोहन शक्ति से उसे अपनी ओर खींचने लगी। तुम्हारे मन की बात मैं समझ रही हूँ, लेकिन तुम्हें भ्रम हो रहा है। ये वाक्य किसी गहरे खड्ड की भांति उसके हृदय को भयभीत कर रहा था। वह उतरते दिल कांपता था, रास्ता उसी खड्ड में से जाता था। वह न जाने कितनी देर अचेत सा खड़ा रहा। सहसा आत्मानंद ने पुकारा, क्या आज शाला बंद रहेगी?
इस इलाके के जमींदार एक महंत जी थे। कारकुन और मुख्तार उन्हीं के चेले चापड़ थे, इसलिए लगान बराबर वसूल होता जाता था। ठाकुर द्वारे में कोई ना कोई उत्सव होता ही रहता था। कभी ठाकुर जी का जन्म है, कभी ब्याह है, कभी यज्ञोपवीत है, कभी झूला है, कभी जल विहार है। आसामियों को इन अवसरों पर बेगार देनी पड़ती थी। भेंट, न्यौछावर, पूड़ा, पूजा चढ़ावा आदि नामों से मजूरी चुकानी पड़ती थी। लेकिन धर्म के मुआवले में कौन मुँह खोलता? धर्म संकट सबसे बड़ा संकट है। फिर इलाके के काश्तकार सभी नीच जातियों के लोग थे। गाँव पीछे दो चार ब्राह्मण घर क्षत्रियों के थे भी तो उनकी सहानुभूति असामियों की ओर न होकर महंत जी की ओर थी। किसी न किसी रूप में वे सभी महंत जी के सेवक थे। असामियों को उन्हें प्रसन्न रखना पड़ता था। बेचारे एक तो गरीब, ऋण के बोझ से दबे हुए, दूसरे मूर्ख, न कायदा जाने न कानून। महंत जी जितना चाहे इजाफा करें, जब चाहे बेदखल करें, किसी को बोलने का साहस न था। अक्सर खेतों का लगान इतना बढ़ जाता था कि सारी उपज लगान के बराबर भी न पहुँचती थी। किंतु लोग भाग्य को रोकर भूखे नंगे रहकर कुत्तों की मौत मरकर खेत जोतते जाते थे। करें क्या? कितनों ने ही जाकर शहरों में नौकरी कर ली, कितने ही मजदूरी करने लगे थे, फिर भी असामियों की कमी न थी। कृषि प्रधान देश में खेती केवल जीविका का साधन नहीं, सम्मान की वस्तु भी है। गृहस्थ कहलाना गर्व की बात है। किसान गृहस्थी में अपना सर्वस्व खोकर विदेश जाता है, वहाँ से धन कमा कर लाता है और फिर गृहस्थी करता है। मान प्रतिष्ठा का मोह औरों की भांति उसे घेरे रहता है। वह गृहस्थ रहकर जीना और गृहस्थी ही में मरना भी चाहता है। उसका बाल बाल कर्ज से बंधा हो, लेकिन द्वार पर दो चार बैल बांधकर वह अपने को धन्य समझता है। उसे साल में तीन सौ साठ दिन आधे पेट खाकर रहना पड़े, पुआल में घुसकर रातें काटनी पड़े, बेबसी से जीना और बेबसी से मरना पड़े, कोई चिंता नहीं, वह गृहस्थ तो है। यह गर्व उसकी सारी दुर्गति की पुरौती कर देता है। लेकिन इस साल अनायास ही जिनसों का भाव गिर गया। इतना गिर गया जितना चालीस साल पहले था। जब भाव तेज था, किसान अपनी उपज बेच बाच कर लगान दे देता था। लेकिन जब दो और तीन की जिन्स एक में बिके तो किसान क्या करे? कहाँ से लगान दे, कहाँ से दस्तूरियाँ दे, कहाँ से कर्ज चुकाए? विकट समस्या आ खड़ी हुई और यह दशा कुछ इसी लायक, इसी इलाके की न थी। सारे प्रांत, सारे देश, यहाँ तक कि सारे संसार में यही मंदी थी। चार सेर का गुड़ कोई दस सेर में भी नहीं पूछता। आठ सेर का गेहूँ डेढ़ रुपये मन में भी महँगा है। तीस रुपये मन का कपास दस रुपये में जाता है, सोलह रुपये मन का सन चार रुपये में। किसानों ने एक एक दाना बेच डाला, भूसे का एक एक तिनका भी न रखा। लेकिन ये सब कुछ करने पर भी चौथाई लगान से ज़्यादा ना अदा कर सके। और ठाकुर द्वारे में वही उत्सव थे, वही जलविहार थे। नतीजा ये हुआ, इलाके में हाहाकार मच गया।
इधर कुछ दिनों से स्वामी आत्मानंद और अमरकांत के उद्योग से इलाके में विद्या का कुछ प्रचार हो रहा था और कई गाँव में लोगों ने दस्तूरी देना बंद कर दिया था। महंत जी के प्यादे और कारकुन पहले ही जले बैठे थे। यूँ तो दाल न गलती थी, बकाया लगान ने उन्हें अपने दिल का गुबार निकालने का मौका दे दिया। एक दिन गंगा तट पर इस समस्या का विचार करने के लिए एक पंचायत हुई। सारे इलाके के स्त्री पुरुष जमा हुए, मानो किसी पर्व का स्नान करने आए हों। स्वामी आत्मानंद सभापति चुने गए। पहले भोला चौधरी खड़े हुए। वह पहले किसी अफसर के कोचवान थे, अब नए साल से फिर से खेती करने लगे थे। लंबी नाक, काला रंग, बड़ी बड़ी मूछें और बड़ी सी पगड़ी। मुँह पगड़ी में छिप गया था। बोले, पंचों, हमारे ऊपर जो लगान बंधा हुआ है वह तेजी के समय का है। इस मंदी में वह लगान देना हमारे काबू से बाहर है। अब की अगर बैल बंधिया बेचकर दे भी दें तो आगे क्या करेंगे? बस हमें इसी बात की तस्फिया करनी है। मेरी गुजारिश तो यही है, हम सब मिलकर महंत महाराज के पास चलें और उनसे अर्ज मारूज करें। अगर वह ना सुने तो हाकिम ज़िला के पास चलना चाहिए। मैं औरों की नहीं कहता, मैं गंगा माता की कसम खा के कहता हूँ, मेरे घर में छटांग भर भी अन्न नहीं है। और जब मेरा ये हाल है तो और सबों का भी यही हाल होगा। उधर महंत जी के यहाँ वही बहार है। अभी परसों एक हज़ार साधुओं को आम की पंगत दी गई। बनारस और लखनऊ से कई डिब्बे आमों के आए हैं। आज सुनते हैं फिर मलाई की पंगत है। हम भूखों मरते हैं, वहाँ मलाई उड़ती है। उस पर हमारा रक्त चूसा जा रहा है। बस यही मुझे पंचों से कहना है। गूदड़ ने धसी हुई आँखें फाड़ कर कहा, महंत जी हमारे मालिक हैं, अन्नदाता हैं, महात्मा हैं। हमारा दुख सुनकर ज़रूर से ज़रूर उन्हें हमारे ऊपर दया आएगी। इसलिए हमें भोला चौधरी की सलाह मंजूर करनी चाहिए। अमर भैया हमारी ओर से बातचीत करेंगे, हम और कुछ नहीं चाहते। बस हमें और हमारे बाल बच्चों को आधा सेर रोजीना के हिसाब से दे दिया जाए। उपज जो कुछ हो वह सब महंत जी ले जाएँ। हम घी दूध नहीं मांगते, दूध मलाई नहीं मांगते, खाली आधा सेर मोटा अनाज मांगते हैं। इतना भी न मिलेगा तो हम खेती न करेंगे। मजूरी और बीज किसके घर से लाएँगे? हम खेत छोड़ देंगे, इसके सिवा दूसरा उपाय नहीं। सलोनी ने हाथ चमका कर कहा, खेत क्यों छोड़े? बाप दादों की निशानी है, उसे नहीं छोड़ सकते। खेत पर प्राण दे दूँगी। एक था तब दो हुए, तब चार हुए, अब क्या धरती सोना उगलेगी? अलगू कोरी बिज्जू सी आँखें निकाल कर बोला, भैया मैं तो बात बेलाग कहता हूँ, महंत के पास चलने से कुछ ना होगा। राजा ठाकुर हैं, कहीं क्रोध आ गया तो पिटवाने लगे। हाकिम के पास चलना चाहिए, गोरों में फिर भी दया है।
आत्मानंद ने सबों का विरोध किया। मैं कहता हूँ, किसी के पास जाने से कुछ नहीं होगा। तुम्हारी थाली की रोटी तुमसे कहे कि मुझे न खाओ तो तुम मानोगे? चारों तरफ़ से आवाज़ें आई, कभी न मान सकते। तो तुम जिनकी थाली की रोटियाँ हो वह कैसे मान सकते हैं? बहुत सी आवाज़ों ने समर्थन किया, कभी नहीं मान सकते। महंत को उत्सव मनाने को रुपए चाहिए, हाकिमों को बड़ी बड़ी तलब चाहिए, उनकी तलब में कमी नहीं हो सकती, वे अपनी शान नहीं छोड़ सकते। तुम जियो या मरो उनकी बला से, वे तुम्हें क्यों छोड़ने लगे? बहुत सी आवाज़ों ने हामी भरी, कभी नहीं छोड़ सकते। अमरकांत स्वामी जी के पीछे बैठा था। स्वामी जी का यह रुख देखकर घबराया, लेकिन सभापति को कैसे रोकें? ये तो वह जानता था ये गर्म मिजाज का आदमी है, लेकिन इतना जल्दी गर्म हो जाएगा इसकी उसे आशा न थी। आखिर ये महाशय चाहते क्या हैं? आत्मानंद गरज कर बोले, तो अब तुम्हारे लिए कौन सा मार्ग है? अगर मुझसे पूछते हो और तुम लोग आज प्रण करो कि उसे मानोगे तो मैं बता सकता हूँ, नहीं तुम्हारी इच्छा। बहुत सी आवाज़ें आई, ज़रूर बताइए स्वामी जी, बताइए। जनता चारों ओर खिसक कर और समीप आ गई। स्वामी जी उनके हृदय को स्पर्श कर रहे हैं और ये उनके चेहरे से झलक रहा था। जनरुचि सदैव उग्र की ओर होती है। आत्मानंद बोले, तो आओ हम सब मिलकर चहलकर महंत जी का मकान और ठाकुर द्वारा घेर लें और जब तक वह लगान बिल्कुल न छोड़ दें कोई उत्सव न होने दें। बहुत सी आवाज़ें आई, हम लोग तैयार हैं। खूब समझ लो, वहाँ तुम पान फूल से पूजे न जाओगे। कुछ परवाह नहीं, मर तो रहे हैं, सिसक सिसक कर क्यों मरें? तो इसी वक्त चलो हम दिखा दें कि। सहसा अमर ने खड़े होकर प्रदीप नेत्रों से कहा, ठहरो। समूह में सन्नाटा छा गया, जो जहाँ था वहीं खड़ा रहा। अमर ने छाती ठोक कर कहा, जिस रास्ते पर तुम जा रहे हो वह उद्धार का रास्ता नहीं, सर्वनाश का रास्ता है। तुम्हारा बैल अगर बीमार पड़ जाए तो तुम उसे जोतोगे? किसी तरफ़ से कोई आवाज़ नहीं आई। तुम पहले उसकी दवा करोगे और जब तक वह अच्छा ना हो जाए उसे न जोतोगे, क्योंकि तुम बैल को मारना नहीं चाहते। उसके मरने से तुम्हारे खेत परती पड़ जाएगी। गूदड़ बोला, बहुत ठीक कहते हो भैया। घर में आग लगने पर हमारा क्या धर्म है? क्या हम आग को फैलने दें और घर की बची बचाई चीज़ें भी लाकर उसमें डाल दें? गूदड़ ने कहा, कभी नहीं, कभी नहीं। क्यों? इसलिए कि हम घर को जलाना नहीं, बनाना चाहते हैं। हमें उस घर में रहना है, उसी में जीना है। ये विपत्ति कुछ हमारे ही ऊपर नहीं पड़ी है, सारे देश में यही हाहाकार मचा है। हमारे नेता इस प्रश्न को हल करने की चेष्टा कर रहे हैं, उन्हीं के साथ हमें भी चलना है। उसने एक लंबा भाषण दिया, पर वही जनता जो उसका भाषण सुनकर मस्त हो जाती थी, आज उदासीन बैठी थी। उसका सम्मान तो सभी करते थे, इसलिए कोई उधम न हुआ, कोई बमचक न मचा, पर जनता पर कोई असर न हुआ। आत्मानंद इस समय जनता का नायक बना हुआ था। सभा बिना कुछ निश्चय किए उठ गई, लेकिन बहुमत किस तरफ़ है ये किसी से छुपा न था।
अमर घर लौटा तो बहुत हताश था। अगर जनता को शांत करने का उपाय न किया गया तो अवश्य उपद्रव हो जाएगा। उसने महंत जी से मिलने का निश्चय किया। इस समय उसका चित्त इतना उदास था कि एक बार जी में आए, यहाँ सब छोड़ छाड़ कर चला जाए। उसे अभी तक अनुभव न हुआ था कि जनता सदैव तेज मिजाजों के पीछे चलती है। वह न्याय और धर्म, हानि, लाभ, अहिंसा और त्याग सब कुछ समझा कर भी आत्मानंद के फूके हुए जादू को उतार न सका। आत्मानंद इस वक्त यहाँ मिल जाते तो दोनों मित्रों में ज़रूर लड़ाई हो जाती, लेकिन वह आज गायब थे। उन्हें आज घोड़े का आसन मिल गया था। किसी गाँव में संगठन करने चले गए थे। आज अमर का कितना अपमान हुआ, किसी ने उसकी बातों पर कान तक न दिया। उनके चेहरे कह रहे हैं, तुम क्या बकते हो, तुमसे हमारा उद्धार न होगा। इस घाव पर कोमल शब्दों के मरहम की ज़रूरत थी। कोई उसे लेटाकर उसके घाव को फाहे से धोए, उस पर शीतल लेप करे। मुन्नी रस्सी और कलसा लिए हुए निकली और बिना उसकी ओर ताके कुएँ की ओर चली। उसने पुकारा, जरा सुनती जाओ मुन्नी। पर मुन्नी ने सुनकर भी न सुना। जरा देर बाद वह कलसा लिए हुए लौटी और फिर उसके सामने से सिर झुकाए चली गई। अमर ने फिर पुकारा, मुन्नी सुनो, एक बात कहनी है। पर अब वह अब भी न रुकी। उसके मन में अब संदेह न था। एक क्षण में मुन्नी फिर निकली और सलोनी के घर जा पहुँची। वह मदरसे के पीछे एक छोटी सी मड़ैया डालकर रहती थी। चटाई पर लेटी एक भजन गा रही थी। मुन्नी ने जाकर पूछा, आज कुछ पकाया नहीं काकी, यूँ ही सो रही? सलोनी ने उठकर कहा, खा चुकी बेटा, दोपहर की रोटियाँ रखी हुई थी। मुन्नी ने चौके की ओर देखा, चौका साफ लिपा पुता पड़ा था। बोली, काकी तुम बहाना कर रही हो, क्या घर में कुछ है ही नहीं? अभी तो आते देर नहीं हुई, इतनी जल्द खा कहाँ लिया? तू तो पति आती नहीं है बहू, भूख लगी थी, आते ही आते खा लिया, बर्तन धो धा कर रख दिए, भला तुमसे क्या छिपाती, कुछ ना होता तो मांग ना लेती। अच्छा मेरी कसम खाओ। काकी ने हंसकर कहा, हाँ अपनी कसम खाती हूँ, खा चुकी। मुन्नी दुखित होकर बोली, तुम मुझे गैर समझती हो काकी, जैसे मुझे तुम्हारे मरने जीने से कोई मतलब ही नहीं। अभी तो तुमने तेलहन बेचा था, रुपए क्या किए? सलोनी सिर पर हाथ रखकर बोली, अरे भगवान, तेलहन था ही कितना, कुल एक रुपया तो मिला, वह कल प्यादा ले गया, घर में आग लगाए देता था, क्या करती, निकाल कर फेंक दिया। उस पर अमर भैया कहते हैं महंत जी से फरियाद करो, कोई नहीं सुनेगा बेटा, मैं कह देती हूँ। मुन्नी बोली, अच्छा तो चलो मेरे घर खा लो। सलोनी ने सजल नेत्र होकर कहा, तू आज खिला देगी बेटी, अभी तो पूरा चौमासा पड़ा है, आजकल तो कहीं घास भी नहीं मिलती, भगवान न जाने कैसे पार लगाएँगे, घर में अन्न का एक दाना भी नहीं है। डांडी अच्छी होती तो बाकी देके चार महीने निबाह हो जाते, इस डांडी में आग लगे, आधी बाकी भी न निकली। अमर भैया को तो समझाती नहीं, स्वामी जी को बढ़ने नहीं देते।
मुन्नी ने मुँह फेर कर कहा, मुझसे तो आजकल रूठे हुए हैं, बोलते ही नहीं। काम धंधे से फुर्सत ही नहीं मिलती। घर के आदमी से बातचीत करने को भी फुर्सत चाहिए। जब फटेहाल आए थे तब फुर्सत थी। यहाँ जब दुनिया जानने लगी, नाम हुआ, बड़े आदमी बन गए तो अब फुर्सत नहीं है। सलोनी ने विस्मय भरी आँखों से मुन्नी को देखा। क्या कहती है बहू, वह तुझसे रूठे हुए हैं? मुझे तो विश्वास नहीं आता, तुझे धोखा हुआ है। बेचारा रात दिन तो दौड़ता है, न मिली होगी फुर्सत। मैंने तुझे जो असीस दिया है वह पूरा होके रहेगा, देख लेना। मुन्नी अपनी अनुदारता पर सकुचाती हुई बोली, मुझे किसी की परवाह नहीं है काकी, जिसे सौ बार गरज पड़े बोले नहीं न बोले। वह समझते होंगे मैं उनके गले पड़ी जा रही हूँ। मैं तुम्हारे चरण छूकर कहती हूँ काकी, जो ये बात कभी मेरे मन में आई हो, मैं तो उनके पैरों की धूल के बराबर भी नहीं। हाँ, इतना चाहती हूँ वह मुझसे मन से बोलें, जो कुछ थोड़ी बहुत सेवा करूँ उनसे मन से लें। मेरे मन में बस इतनी सी साध है कि मैं जल चढ़ाती जाऊँ और वह चढ़वाते जाएँ, और कुछ नहीं चाहती। सहसा अमर ने पुकारा। सलोनी ने बुलाया, आओ भैया, अभी बहू आ गई, उसी से बतिया रही हूँ। अमर ने मुन्नी की ओर देखकर तीखे स्वर में कहा, मैंने तुम्हें दो बार पुकारा मुन्नी, तुम बोली क्यों नहीं? मुन्नी ने मुँह फेर कर कहा, तुम्हें किसी से बोलने की फुर्सत नहीं तो कोई क्यों जाए तुम्हारे पास? तुम्हें बड़े बड़े काम करने पड़ते हैं तो औरों को भी तो अपने छोटे छोटे काम करने ही पड़ते हैं। अमर पत्नी वत्र की धुन में मुन्नी से कुछ खींचा रहने लगा था। पहले वह चट्टान पर था, सुखदा उसे नीचे से खींच रही थी। अब सुखदा टीले के शिखर पर पहुँच गई थी और उसके पास पहुँचने के लिए उसे आत्मबल और मनोयोग की जरूरत थी। उसका जीवन आदर्श होना चाहिए, किंतु प्रयास करने पर भी वह सरलता और श्रद्धा की इस मूर्ति को दिल से न निकाल सकता था। उसे ज्ञात हो रहा था कि आत्मोन्नति के प्रयास में उसका जीवन शुष्क निरीह हो गया है। उसने मन में सोचा, मैंने तो समझा था हम दोनों एक दूसरे के इतने समीप आ गए हैं, अब बीच में किसी भ्रम की गुंजाइश नहीं रही। मैं चाहे यहाँ रहूँ चाहे काले कोसों चला जाऊँ, लेकिन तुम्हें तुमने मेरे हृदय में जो दीपक जला दिया है उसकी ज्योति जरा भी मंद न पड़ेगी। उसने मीठे तिरस्कार से कहा, मैं ये जानता हूँ मुन्नी कि इधर काम अधिक रहने से तुमसे कुछ अलग रहा, लेकिन मुझे आशा थी कि अगर चिंताओं से झुंझलाकर मैं तुम्हें दो चार कड़वे शब्द भी कह दूँगा तो तुम मुझे क्षमा करोगी। अब मालूम हुआ ये मेरी भूल थी। मुन्नी ने उसे कातर नेत्रों से देखकर कहा, हाँ लाला, वह तुम्हारी भूल थी। दरिद्र को सिंहासन पर भी बिठा दो तब भी उसे अपने राजा होने का विश्वास न आएगा, वह उसे सपना ही समझेगा। मेरे लिए भी यही सपना जीवन का आधार है। मैं कभी जागना नहीं चाहती, नित्य यही सपना देखते रहना चाहती हूँ। तुम मुझे थपकियाँ देते जाओ, बस मैं इतना ही चाहती हूँ। क्या इतना भी नहीं कर सकते? क्या हुआ आज स्वामी जी से तुम्हारा झगड़ा हो गया?
सलोनी अभी तो आत्मानंद की तारीफ़ कर रही थी। अब अमर की मुँह देखी कहने लगी, भैया ने तो लोगों को समझाया था कि महंत के पास चलो, इसी पर लोग बिगड़ गए। पूछो और तुम कर ही क्या सकते हो? महंत जी पिटवाने लगे तो भागने की राह न मिले। मुन्नी ने इसका समर्थन किया, महंत जी धर्मात्मा आदमी हैं, भला लोग भगवान के मंदिर को घेरते तो कितना अपजस होता। संसार भगवान का भजन करता है, हम चले उनकी पूजा रोकने। न जाने स्वामी जी को ये सूझी क्या, और लोग उनकी बात मान गए, कैसा अंधेर है। अमर ने चित्त में शांति का अनुभव किया। स्वामी जी से तो ज़्यादा समझदार ये अनपढ़ स्त्रियाँ हैं और आप शास्त्रों के ज्ञाता हैं, ऐसे ही मूर्ख आपको भक्त मिल गए। उसने प्रसन्न होकर कहा, उस नक्कार खाने में तूती की आवाज़ कौन सुनता था काकी? लोग मंदिर को घेरने जाते तो फौजदारी हो जाती। जरा जरा सी बात में आजकल गोलियाँ चलती हैं। सलोनी ने भयभीत होकर कहा, तुमने बहुत अच्छा किया भैया जो उनके साथ न हुए, नहीं खून खच्चर हो जाता। मुन्नी आर्द होकर बोली, मैं तो उनके साथ कभी न जाने देती लाला। हाकिम संसार पर राज करता है तो क्या रयात का दुख दर्द न सुनेगा? स्वामी जी आएँगे तो पूछूँगी। आग की तरह जलता हुआ भाव सहानुभूति और सहृदयता से भरे हुए शब्दों से शीतल होता जान पड़ा। अब अमर कल अवश्य महंत जी की सेवा में जाएगा। उसके मन में अब कोई शंका, कोई दुविधा नहीं है। अमर गूदड़ चौधरी के साथ महंत आशाराम गिरी के पास पहुँचा। संध्या का समय था। महंत जी एक सोने की कुर्सी पर बैठे हुए थे जिस पर मखमली गद्दा था। उनके इर्द गिर्द भक्तों की भीड़ लगी हुई थी, जिसमें महिलाओं की संख्या ही अधिक थी। सभी धुले हुए संगमरमर के फर्श पर बैठी हुई थी। पुरुष दूसरी ओर बैठे थे। महंत जी पूरे छह फीट के विशाल काय सौम्य पुरुष थे। अवस्था कोई पैंतीस वर्ष की थी। गोरा रंग, दुहरा देह, तेजस्वी मूर्ति, काशाय वस्त्र तो थे ही, किंतु रेशमी। पाँव लटकाए बैठे हुए थे। भक्त लोग जाकर उनके चरणों को आँखों से लगाते थे, पूजा चढ़ाते थे और अपनी जगह आ बैठते थे। गूदड़ तो अंदर जा न सकते थे, अमर अंदर गया पर वहाँ उसे कौन पूछता। आखिर जब खड़े खड़े आठ बज गए तो उसने महंत जी के समीप जाकर कहा, महाराज मुझे आपसे कुछ निवेदन करना है। महंत जी ने इस तरह उसकी ओर देखा मानो उन्हें आँखें फेरने में भी कष्ट है। उनके समीप एक दूसरा साधु खड़ा था। उसने आश्चर्य से उसकी ओर देखकर पूछा, कहाँ से आते हो? अमर ने गाँव का नाम बताया। हुक्म हुआ आरती के बाद आओ। आरती में तीन घंटे की देर थी। अमर यहाँ कभी ना आया था। सोचा यहाँ की सैर ही कर ले। इधर उधर घूमने लगा। यहाँ से पश्चिम तरफ़ तो विशाल मंदिर था। सामने पूरब की तरफ़ सिंह द्वार, दाहिने बाएँ दो दरवाजे और भी थे। अमर दाहिने दरवाजे से अंदर घुसा तो देखा चारों तरफ़ चौड़े बारामदे हैं और भंडा हो रहा है।
कहीं बड़ी बड़ी कढ़ाइयों में पूड़ियाँ कचौड़ियाँ बन रही हैं, कहीं भांति भांति की शाक भाजी चढ़ी हुई है, कहीं दूध उबल रहा है, कहीं मलाई निकाली जा रही है। बरामदे के पीछे कमरों में खाद्य सामग्री भरी हुई थी। ऐसा मालूम होता था अनाज, शाक, भाजी, मेवे, फल, मिठाई की मंडियाँ हैं। एक पूरा कमरा तो केवल परवलों से भरा हुआ था। उस मौसम में परवल कितने महँगे होते हैं, पर यहाँ वह भूसे की तरह भरा हुआ था। अच्छे अच्छे घरों की महिलाएँ भक्तिभाव से व्यंजन पकाने में लगी हुई थी। ठाकुर जी के ब्यालू की तैयारी थी। अमर यह भंडार देखकर दंग रह गया। इस मौसम में यहाँ बीसों झांबे अंगूर भरे थे। अमर यहाँ से उत्तर तरफ़ के द्वार में घुसा तो वहाँ बाज़ार सा लगा देखा। एक लंबी कतार दर्जियों की थी जो ठाकुर जी के वस्त्र सी रहे थे। कहीं जरी के काम हो रहे थे, कहीं कारचोबी की मसनदें और गाँव तकिए बनाए जा रहे थे। एक कतार सुनारों की थी जो ठाकुर जी के आभूषण बना रहे थे। कहीं जड़ाई का काम हो रहा था, कहीं पॉलिश किया जाता था, कहीं पटवे गहने गूंद रहे थे। एक कमरे में दस बारह मुस्टंडे जवान बैठे चंदन रगड़ रहे थे। सबों के ऊपर ढांटे बंधे हुए थे। एक पूरा कमरा इत्र और तेल और अगर की बत्तियों से भरा हुआ था। ठाकुर जी के नाम पर कितना अपव्यय हो रहा है, यही सोचता हुआ अमर यहाँ से फिर बीच वाले प्रांगण में आया और सदर द्वार से बाहर निकला। गूदड़ ने पूछा, बड़ी देर लगाई, कुछ बातचीत हुई? अमर ने हंसकर कहा, अभी तो केवल दर्शन हुए हैं, आरती के बाद भेंट होगी। ये कहकर उसने जो कुछ देखा वह विस्तार पूर्वक बयान किया। गूदड़ ने गर्दन हिलाते हुए कहा, भगवान का दरबार है, जो संसार को पालता है उसे किस बात की कमी? सुना तो हमने भी है, लेकिन कभी भीतर नहीं गए कि कोई कुछ पूछने पाछने लगे तो निकाल जाए। हाँ, घुड़साल और गौशाला देखी है, मन चाहे तुम भी देख लो। अभी समय बहुत बाकी था। अमर गौशाला देखने चला। मंदिर के दक्षिण पशुशालाएँ थीं। सबसे पहले फील खाने में घुसे। कोई पच्चीस तीस हाथी आँगन में जंजीरों से बंधे खड़े थे। कोई इतना बड़ा कि पूरा पहाड़, कोई इतना मोटा जैसे भैंस, कोई झूम रहा था, कोई सूंड घुमा रहा था, कोई बरगद के डाल पात चबा रहा था। उनके हौंदे, झूले, अंबारियाँ, गहने सब अलग एक गोदाम में रखे थे। हर एक हाथी का अपना नाम, अपने सेवक, अपना मकान अलग था। किसी को मन भर रातिब मिलता था, किसी को चार पसेरी। ठाकुर जी की सवारी में जो हाथी था वही सबसे बड़ा था। भक्त लोग उसकी पूजा करने आते थे। इस वक्त भी मालाओं का ढेर उसके सिर पर पड़ा था। बहुत से फूल उसके पैरों के नीचे पड़े थे। यहाँ से घुड़साल में पहुँचे। घोड़ों की कतारें बनती हुई थी, मानो सवारों की फौज का पड़ाव हो। पाँच सौ घोड़ों से कम न थे, हर एक जाति के, हर एक देश के। कोई सवारी का, कोई शिकार का, कोई बग्घी का, कोई पोलो का। हर एक घोड़े पर दो दो नौकर सवार, दो दो आदमी सवार थे।
महंत जी को घुड़दौड़ का बड़ा शौक था। इनमें कई घोड़े घुड़दौड़ के थे। उन्हें रोज बादाम और मलाई दी जाती थी। गौशाले में भी चार पाँच सौ गायें भैंसें थी। बड़े बड़े मटके ताज़े दूध से भरे रखे थे। ठाकुर जी आरती के पहले स्नान करेंगे। पाँच पाँच मत दूध उनके स्नान को तीन बार रोज चाहिए, भंडार के लिए अलग। अभी लोग इधर उधर घूम ही रहे थे कि आरती शुरू हो गई। चारों तरफ़ से लोग आरती करने को दौड़ पड़े। गूदड़ ने कहा, तुम्हें कोई पूछता कौन भाई हो तो क्या बताते? अमर ने मुस्कुरा कर कहा, वैश्य बताता। तुम्हारी तो चल जाती क्योंकि यहाँ तुम्हें लोग कम जानते हैं। मुझे तो लोग रोज ही हाथ में चरस बेचते देखते हैं। पहचान ले तो जीता न छोड़े। अब देखो भगवान की आरती हो रही है और हम भीतर नहीं जा सकते। यहाँ के पंडे पुजारियों के चरित्र सुनो तो दांतों तले उंगली दबा लो, पर वे यहाँ के मालिक हैं और हम भीतर कदम नहीं रख सकते। तुम चाहे जाकर आरती ले लो। तुम सूरत से भी ब्राह्मण जचते हो, मेरी तो सूरत ही चमार चमार पुकार रही है। अमर की इच्छा हुई कि अंदर जाकर तमाशा देखें, पर गूदड़ को छोड़कर न जा सका। कोई आध घंटे में आरती समाप्त हुई और उपासक लौटकर अपने अपने घर गए तो अमर महंत जी से मिलने चला। मालूम हुआ कोई रानी साहिबा दर्शन कर रही हैं, वहीं आँगन में टहलता रहा। आध घंटे के बाद उसने फिर साधु द्वारपाल से कहा तो पता चला इस वक्त नहीं दर्शन हो सकते, प्रातः काल आओ। अमर को क्रोध तो ऐसा आया किसी वक्त महंत जी को फटकारे, पर जब्त करना पड़ा। अपना सा मुँह लेकर बाहर चला गया। गूदड़ ने यह समाचार सुनकर कहा, इस दरबार में भला हमारी कौन सुनेगा? महंत जी के दर्शन तुमने कभी किए हैं? मैंने, भला मैं कैसे करता? मैं कभी नहीं आया। नौ बज रहे थे। इस वक्त घर लौटना मुश्किल था। पहाड़ी रास्ते, जंगली जानवरों का खटका, नदी नालों का उतार। वहीं रात काटने की सलाह हुई। दोनों एक धर्मशाला में पहुँचे और कुछ खा पी कर वहीं पर रहने का विचार किया। इतने में दो साधु भगवान का ब्यालू बेचते हुए नज़र आए। धर्मशाला के सभी यात्री लेने दौड़े। अमर ने भी चार आने की एक पत्तल ली। पूरियाँ, हलवे तरह तरह की भाजियाँ, अचार, चटनी, मुरब्बे, मलाई, दही। इतना सामान था कि अच्छे दो खाने वाले तृप्त हो जाते। यहाँ चूल्हा बहुत कम घरों में जलता था। लोग यही पत्तल ले लिया करते थे। दोनों ने खूब पेट भर खाया और पानी पीकर सोने की तैयारी कर रहे थे कि एक साधु दूध बेचने आया। शयन का दूध ले लो। अमर की इच्छा तो न थी, पर कौतूहल से उसने दो आने का दूध लिया। पूरा एक सेर था, गाढ़ा, मलाईदार। उसमें से केसर और कस्तूरी की सुगंध उड़ रही थी। ऐसा दूध उसने अपने जीवन में कभी न पिया था। बेचारे बिस्तर तो लाए न थे आधी आधी धोतियाँ बिछाकर लेटे।
अमर ने विस्मय से कहा, इस खर्च का कुछ ठिकाना है? गूदड़ भक्ति भाव से बोला, भगवान देते हैं और क्या? उन्हीं की महिमा है। हज़ार दो हज़ार यात्री नित्य आते हैं। एक एक सेठिया दस दस बीस बीस हज़ार की थैली चढ़ाता है। इतना खर्च न करने पर भी करोड़ों रुपए बैंक में जमा है। देखें कल क्या बात होती है। मुझे तो ऐसा जान पड़ता है कल भी दर्शन न होंगे। दोनों आदमियों ने कुछ रात रहे ही उठकर स्नान किया और दिन निकलने के पहले ड्योढ़ी पर जा पहुँचे। मालूम हुआ महंत जी पूजा पर हैं। एक घंटा बाद फिर गए तो सूचना मिली महंत जी क्लेऊ पर हैं। जब वह तीसरी बार नौ बजे गए तो मालूम हुआ महंत जी घोड़ों का मुआयना कर रहे हैं। अमर ने झुंझलाकर द्वारपाल से कहा तो आखिर हमें कब दर्शन होंगे? द्वारपाल ने पूछा, तुम कौन हो? मैं उनके इलाके का आसामी हूँ, उनके इलाके के विषय में कुछ कहने आया हूँ। तो कारकुन के पास जाओ, इलाके का काम वही देखते हैं। अमर पूछता हुआ कारकुन के दफ्तर में पहुँचा तो बीसों मुनीम लंबा लंबी बही खो खोले लिख रहे थे। कारकुन महोदय मनसद लगाए हुक्का पी रहे थे। अमर ने सलाम किया। कारकुन साहब ने दाढ़ी पर हाथ फेर कर पूछा, अर्जी कहाँ है? अमर ने बगलें झाँक कर कहा, अर्जी तो मैं नहीं लाया तो फिर यहाँ क्या करने आए? मैं तो श्रीमान महंत जी से कुछ अर्ज़ करने आया था। अर्जी लिखा कर लाओ, मैं तो महंत जी से मिलना चाहता हूँ। नजराना लाए हो? मैं गरीब आदमी हूँ, नजराना कहाँ से लाऊं? इसलिए कहता हूँ, अर्जी लिख कर लाओ, उस पर विचार होगा। जो कुछ हुक्म होगा वह सुना दिया जाएगा। तो कब हुक्म सुनाया जाएगा? जब महंत जी की इच्छा हो। महंत जी को कितना नजराना चाहिए? जैसी श्रद्धा हो, कम से कम एक अशरफी। कोई तारीख बता दीजिए तो मैं हुक्म सुनने आ जाऊँ। यहाँ रोज़ कौन दौड़ेगा? तुम दौड़ोगे और कौन दौड़ेगा? तारीख नहीं बताई जा सकती। अमर ने बस्ती में जाकर विस्तार के साथ अर्जी लिखी और उसे कारकुन की सेवा में पेश किया। फिर दोनों घर चल पड़े। इनके आने की खबर पाते ही गाँव के सैकड़ों आदमी जमा हो गए। अमर बड़े संकट में पड़ा। अगर उनसे सारा वृतांत कहता है तो लोग उसी को उल्लू बनाएँगे, इसलिए बात बनानी पड़ी। अर्जी पेश कराया हूँ, उस पर विचार हो रहा है। काशी ने अविश्वास के भाव से कहा, वहाँ महीनों में विचार होगा, तब तक यहाँ कारिंदे हमें नोच डालेंगे। अमर ने खिसिया कर कहा, महीनों में क्यों विचार होगा, दो चार दिन बहुत हैं। पयाग बोला, ये सब टालने की बातें हैं, खुशी से कौन अपने रुपए छोड़ सकता है। अमर रोज सवेरे जाता और घड़ी रात गए लौट आता, पर अर्जी पर विचार न होता था। कारकुन उनके मुहर्रिर यहाँ तक कि चपड़ासियों की मिन्नत समाजत करता पर कोई न सुनता था। रात को वह निराश होकर लौटता तो गाँव के लोग यहाँ उसका परिहास करते। पयाग कहता, हमने तो सुना था कि रुपए में रुपए में आठ आने छूट हो गई। काशी कहता, तुम झूठे हो, मैंने तो सुना था महंत जी ने इस साल पूरी लगान माफ़ कर दी।
उधर आत्मानंद हल्के में बराबर जनता को भड़का रहे थे। रोज बड़ी बड़ी किसान सभाओं की खबरें आती थी। जगह जगह किसान सभाएँ बन रही थीं। अमर की पाठशाला भी बंद कर पड़ी थी। उसे फुर्सत ही न मिलती थी, पढ़ाता कौन। रात को केवल मुन्नी अपनी कोमल सहानुभूति से उसके आँसू पोंछती थी। आखिर सातवें दिन उसकी अर्जी पर हुक्म हुआ कि सामने पेश किया जाए। अमर महंत के सामने लाया गया। दोपहर का समय था। महंत खस खाने में एक तख्त पर मनसद लगाए लेटे हुए थे। चारों तरफ़ खस की टट्टियाँ थी, जिस पर गुलाब का छिड़काव हो रहा था। बिजली के पंखे चल रहे थे। अंदर इस जेठ के महीने में इतनी ठंडक थी कि अमर को सर्दी लगने लगी। महंत जी के मुखमंडल पर दया झलक रही थी। हुक्के का एक कश खींचकर मधुर स्वर में बोले, तुम इलाके ही में रहते हो ना? मुझे यह सुनकर बड़ा दुख हुआ कि मेरे आसामियों को इस समय कष्ट है। क्या सचमुच उनकी दशा यही है जो तुमने अर्जी में लिखी है? अमर ने प्रोत्साहित होकर कहा, महाराज, उनकी दशा इससे कहीं खराब है। कितने ही घरों में चूल्हा नहीं जलता। महंत जी ने आँखें बंद करके कहा, भगवान, ये तुम्हारी क्या लीला है? तो तुमने मुझे पहले ही क्यों ना खबर दी? मैं इस फ़सल की वसूली रोक देता। भगवान के भंडारे में किस चीज़ की कमी है? मैं इस विषय में बहुत जल्द सरकार से पत्र व्यवहार करूँगा और वहाँ से जो कुछ जवाब आएगा वह आदमियों को भिजवा दूँगा। तुम उनसे कहो धैर्य रखें। भगवान, ये तुम्हारी क्या लीला है? महंत जी ने आँखों पर ऐनक लगा ली और दूसरी अर्जियाँ देखने लगे तो अमरकांत भी उठ खड़ा हुआ। चलते चलते उसने पूछा, अगर श्रीमान कारिंदों को हुक्म दे दें कि इस वक्त आसामियों को दिख न करें तो बड़ी दया हो। किसी के पास कुछ नहीं है, पर मार गाली के भय से बेचारे घर की चीज़ें बेच बेच कर लगान चुकाते हैं। कितने ही लोग इलाका छोड़ छोड़ कर भागे जा रहे हैं। महंत जी की मुद्रा कठोर हो गई, ऐसा नहीं होने पाएगा। मैंने कारिंदों को कड़ी ताकीद कर दी है कि किसी आसामी पर सख्ती न की जाए। मैं उन सबों से जवाब तलब करूँगा। मैं आसामियों को सताया जाना बिल्कुल पसंद नहीं करता। अमर ने झुककर महंत जी को दंडवत किया और वहाँ से बाहर निकला तो उसकी बाछें खिली जाती थी। वह जल्द से जल्द इलाके में पहुंचकर ये खबर सुना देना चाहता था। ऐसा तेज जा रहा था, मानो दौड़ रहा है। बीच बीच में दौड़ भी लगा देता था, पर सचेत होकर रुक जाता था। लू तो न थी, पर धूप बड़ी तेज थी। देह फूकी जाती थी, फिर भी वह भागा चला जाता था। अब वह स्वामी आत्मानंद से पूछेगा, कहिए, अब तो आपको विश्वास आया ना कि संसार में सभी स्वार्थी नहीं, कुछ धर्मात्मा भी हैं जो दूसरों का दुख दर्द समझते हैं। अब उनके साथ के बेफिक्रों की भी खबर लेगा, अगर उसके पर होते तो उड़ जाता। संध्या समय वह गाँव में पहुँचा तो कितने ही उत्सुक किंतु अविश्वास से भरे नेत्रों ने उसका स्वागत किया। काशी बोला, आज तो बड़े प्रसन्न हो भैया, पाला मारा है क्या?
अमर ने खाट पर बैठते हुए अकड़ कर कहा, जो दिल से काम करेगा वो पाला मारेगा ही। बहुत से लोग पूछने लगे, भैया क्या हुक्म हुआ? अमर ने डॉक्टर की तरह मरीजों को तलस, तसल्ली दी। महंत जी को तुम लोग व्यर्थ बदनाम कर रहे थे। ऐसी सज्जनता से मिले कि मैं क्या कहूँ। कहा, हमें तो कुछ मालूम ही नहीं। पहले ही क्यों ना सूचना दी, नहीं हम वसूली बंद कर दी होती। अब उन्होंने सरकार को लिखा है, यहाँ कारिंदों को भी वसूली की मनाही हो जाएगी। काशी ने खिसिया कर कहा, देखो कुछ हो जाए तो जाने। अमर ने गर्व से कहा, अगर धैर्य से काम लोगे तो सब कुछ हो जाएगा, हुल्लड़ मचाओगे तो कुछ ना होगा, उल्टे और डंडे पड़ेंगे। सलोनी ने कहा, जब मोटे स्वामी माने। गूदड़ ने चौधरीपन की ली, मानेंगे कैसे नहीं, उनको मानना पड़ेगा। एक काले युवक ने जो स्वामी जी के उग्र भक्तों में था, लज्जित होकर कहा, भैया जिस लगन से तुम काम करते हो कोई क्या करेगा। दूसरे दिन उसी कड़ाई से प्यादों ने डांट फटकार की, लेकिन तीसरे दिन से वो कुछ नरम हो गए। सारे इलाके में खबर फैल गई कि महंत जी ने आधी छूट के लिए सरकार को लिखा है। स्वामी जी जिस गांव में जाते थे वहां लोग उस पर आवाज़ें कसते। स्वामी जी अपनी रट अब भी लगाए जाते थे। ये सब धोखा है, कुछ होना हवाना नहीं। उन्हें अपनी बात की आ पड़ी थी। आसामियों की उतनी उन्हें उतनी फिक्र न थी जितने अपने पक्ष की। अगर आधी छूट का हुक्म आ जाता तो शायद वे वहां से भाग जाते। इस वक्त तो वे इस वादे से धोखा साबित करने की चेष्टा करते थे और यद्यपि जनता उनके हाथ में न थी पर कुछ कुछ आदमी उनकी बातें सुन ही लेते थे। हाँ, इस कान सुनकर उस कान उड़ा देते। दिन गुजरने लगे मगर कोई हुक्म नहीं आया। फिर लोगों में संदेह पैदा होने लगा। जब दो सप्ताह निकल गए तो अमर सदर गया और वहां सलीम के साथ जिला हाकिम मिस्टर गजनवी से मिला। मिस्टर गजनवी लंबे दुबले गोरे शौकीन आदमी थे। उनकी नाक इतनी लंबी और चिबुक इतना गोल था कि हास्य मूर्ति से लगते थे और थे भी बड़े विनोदी। काम उतना ही करते थे जितना ज़रूरी होता था और जिसके ना करने से जवाब तलब हो सकता था, लेकिन दिल के साफ उदार परोपकारी आदमी थे। जब अमर ने गांव की हालत उनसे बयान की तो हंसकर बोले, आपके महंत जी ने फरमाया है सरकार जितनी मालगुजारी छोड़ दे मैं उतनी ही लगान छोड़ दूंगा। है मुंसिफ मिजाज? अमर ने शंका की, तो इसमें बेइंसाफ़ी क्या है? बेइंसाफ़ी यही है कि उनके करोड़ों रुपए बैंक में जमा हैं, सरकार पर अरबों कर्ज है। तो आपने उनकी तजवीज़ पर कोई हुक्म दिया? इतनी जल्द? भला छः महीने तो गुजरने दीजिए। अभी हम काश्तकारों की हालत की जांच करेंगे, उसकी रिपोर्ट भेजी जाएगी, फिर रिपोर्ट पर गौर किया जाएगा, तब कहीं हुक्म निकलेगा।
तब तक तो आसामियों के वारे न्यारे हो जाएँगे। अजब नहीं कि फसाद शुरू हो जाए। तो क्या आप चाहते हैं सरकार अपनी वजह छोड़ दे? ये दफ्तरी हुकूमत है जनाब। वहाँ सभी काम जाब्ते के साथ होते हैं। आप हमें गालियाँ दें, हम आपका कुछ नहीं कर सकते। पुलिस में रिपोर्ट होगी, पुलिस आपका चलान करेगी। होगा वही जो मैं चाहूँगा, मगर जाब्ते के साथ। खैर, ये तो मजाक था। आपके दोस्त मिस्टर सलीम बहुत जल्द उस इलाके की तहकीकात करेंगे, मगर देखिए झूठी शहादतें न पेश कीजिएगा कि यहाँ से निकाले जाएँ। मिस्टर सलीम आपकी बड़ी तारीफ़ करते हैं, मगर भाई मैं तुम लोगों से डरता हूँ, खासकर तुम्हारे उस स्वामी से। बड़ा मुफसिद आदमी है, उसे फंसा क्यों नहीं देते? मैंने सुना वो तुम्हें बदनाम करता फिरता है। इतना बड़ा अफसर अमर से इतनी बेतकल्लुफ़ी से बातें कर रहा था, फिर उसे क्यों ना नशा हो जाता। सचमुच आत्मानंद आग लगा रहा है। अगर वह गिरफ्तार हो जाए तो इलाके में शांति हो जाए। स्वामी साहसी है, यथार्थ वक्ता है, देश का सच्चा सेवक है, लेकिन इस वक्त उसका गिरफ्तार हो जाना ही अच्छा। उसने कुछ इस भाव से जवाब दिया कि उसके मनोभाव प्रकट न हो, पर स्वामी पर वार चल जाए। मुझे तो उनसे कोई शिकायत नहीं है, उन्हें अख्तियार है, मुझे जितना चाहे बदनाम करें। गजनवी ने सलीम से कहा, तुम नोट कर लो मिस्टर सलीम, कल इस हलके के थानेदार को लिख दो, इस स्वामी की खबर लें। बस अब सरकारी काम खत्म। मैंने सुना है मिस्टर सलीम कि आप औरतों को वश करने का कई मंत्र जानते हैं। अमर ने सलीम की गर्दन पकड़कर कहा, तुमने मुझे बदनाम किया होगा। सलीम बोला, तुम्हें तुम्हारी हरकतें बदनाम कर रही हैं, मैं क्यों करने लगा? गजनवी ने बांक मन के साथ कहा, तुम्हारी बीवी गजब की दिलेर औरत है भाई। आजकल म्यूनसिपैलिटी से उनकी ज़ोर आजमाइश है और मुझे यकीन है बोर्ड को झुकना पड़ेगा। अगर भाई मेरी बीवी ऐसी होती तो मैं फ़कीर हो जाता, वल्लाह। अमर ने हंसकर कहा, क्यों, आपको तो और खुश होना चाहिए था। गजनवी, जी हाँ, वह तो जनाब का दिल ही जानता होगा। सलीम, उन्हीं के खौफ से तो ये भागे हुए हैं। गजनवी, यहाँ कोई जलसा करके उन्हें बुलाना चाहिए। सलीम, क्यों बैठे बिठाए जहलत मोल लीजिएगा, वे आई और शहर में आग लगी, हमें बंगला से निकलना पड़ा। गजनवी, अजी ये तो एक दिन होना ही है। ये अमीरों की हुकूमत अब थोड़े दिन की मेहमान है। इस मुल्क में अंग्रेज़ों का राज है, इसलिए हम में जो अमीर हैं और जो कुदरती तौर पर अमीरों के साथ खड़े होते, वो भी गरीबों की तरफ खड़े होने में खुश हैं, क्योंकि गरीबों के साथ उन्हें कम से कम इज्जत तो मिलेगी। उधर तो ये डौल भी नहीं है। मैं अपने को इसी जमात में समझता हूँ। तीनों मित्रों में बड़ी रात तक बेतकल्लुफ़ी से बातें होती रही। सलीम ने अमर की पहले ही खूब तारीफ़ कर दी थी, इसलिए उसकी गंवारू सूरत होने पर भी गजनवी बराबरी के भाव से मिला। सलीम के लिए हुकूमत नई चीज़ थी। अपने नए जूते की तरह उसे कीचड़ और पानी से बचाता था। गजनवी हुकूमत का आदी हो चुका था और जानता था कि पाँव नए जूते से कहीं ज़्यादा कीमती चीज़ है। रमणी चर्चा उसके कौतूहल, आनंद और मनोरंजन का मुख्य विषय थी।
कुंवारों की रसिकता बहुत धीरे धीरे सूखने वाली वस्तु है। उसकी अतृप्त लालसा प्रायः रसिकता के रूप में प्रकट होती है। अमर ने गजनवी से पूछा, आपने शादी क्यों नहीं की? मेरे एक मित्र प्रोफेसर डॉक्टर शांति कुमार हैं, वो भी शादी नहीं करते। आप लोग औरतों से डरते होंगे। गजनवी ने कुछ याद करके कहा, शांति कुमार वही तो हैं खूबसूरत से गोरे चिट्टे गठे हुए बदन के आदमी। अजी वे तो मेरे साथ पढ़ता था यार। हम दोनों ऑक्सफोर्ड में थे। मैंने लिटरेचर लिया था, उसने पॉलिटिकल फिलोसफी ली थी। मैं उसे खूब बनाया करता था। यूनिवर्सिटी में है ना, अक्सर उनकी याद आती थी। सलीम ने उसके इस्तीफे, ट्रस्ट और नगर कार्य का ज़िक्र किया। गजनवी ने गर्दन हिलाई, मानो कोई रहस्य पा गया है। तो ये कहिए आप लोग उनके शागिर्द हैं। हम दोनों में अक्सर शादी के मसले पर बातें होती थी। मुझे तो डॉक्टरों ने मना किया था क्योंकि उस वक्त मुझे टीबी की कुछ अलामतें नज़र आ रही थी। जवान बेवा छोड़ जाने के ख्याल से मेरी रूह कांपती थी। तब से मेरी गुजरान तीन तुक्के पर ही है। शांति कुमार को तो कौमी खिदमत और जाने क्या क्या खब्त था, मगर ताजुब ये है कि अभी तक उस खब्त ने उसका गला नहीं छोड़ा। मैं समझता हूँ अब उसकी हिम्मत न पड़ती होगी। मेरे तो हमसे, मेरे ही हमसिन तो थे। ज़रा उनका पता तो बताना, मैं उन्हें यहाँ आने की दावत दे दूँ। सलीम ने सिर हिलाया, उन्हें फुर्सत कहाँ, मैंने बुलाया था, नहीं आए। गजनवी मुस्कुराए, तुमने निज के तौर पर बुलाया होगा, किसी इंस्टीट्यूशन की तरफ़ से बुलाओ और कुछ चंदा करा देने का वादा करो। फिर देखो चारों हाथ पाँव से दौड़े आते हैं नहीं। इन कौमी खादिमों की जान चंदा है, ईमान चंदा है और शायद खुदा भी चंदा है, जिसे देखो चंदे की हाय हाय। मैंने कई बार इन खादिमों को चरका दिया, उस वक्त इन खादिमों की सूरत देखते ही से ताल्लुक़ रखती है। गालियाँ देते हैं, पैंतरे बदलते हैं, ज़बान से तोप के गोले छोड़ते हैं और आप उनके बौखलाहटपन का मज़ा उठा रहे हैं। मैंने तो एक बार एक लीडर साहब को पागल खाने में बंद कर दिया था। कहते हैं अप, अपने को कौम का खादिम और लीडर समझते हैं। सवेरे मिस्टर गजनवी ने अमर को अपने मोटर से गाँव पर पहुँचा दिया। अमर के गर्व और आनंद का वारा पार न था। अफसरों की सोहबत ने कुछ अफसरी की शान पैदा कर दी थी। हाकिम परगना तुम्हारी हालत जाँच करने आ रहे हैं। खबरदार कोई उनके सामने झूठा बयान ना दे। जो कुछ वह पूछे उसका ठीक ठाक जवाब दो। न अपनी दशा को छिपाओ, बढ़ाकर बताओ। तहकीकात सच्ची होनी चाहिए। मिस्टर सलीम बड़े नेक और गरीब दोस्त आदमी हैं। तहकीकात में देर ज़रूर लगेगी, लेकिन राज्य व्यवस्था में देर लगती ही है। इतना बड़ा इलाका है, महीनों घूमने में लग जाएँगे। तब तक तुम लोग खरीफ का काम शुरू कर दो। रुपए में आठ आने छूट का मैं जिम्मा लेता हूँ। सब्र का फल मीठा होता है, इतना समझ लो। स्वामी आत्मानंद को भी अब विश्वास आ गया। उन्होंने देखा अमर अकेला ही सारा यश लिए जाता है और मेरे पल्ले अपयश के सिवा और कुछ नहीं पड़ता, तो उन्होंने पहलू बदला। एक जलसे में दोनों एक ही मंच से बोले। स्वामी जी झुके, अमर ने कुछ हाथ बढ़ाया, फिर दोनों में सहयोग हो गया।
इधर आषाढ़ की वर्षा शुरू हुई, उधर सलीम तहकीकात करने आ पहुँचा। दो चार गाँवों में आसामियों के बयान लिखे भी, लेकिन एक ही सप्ताह में उब गया। पहाड़ी डाक बंगले में भूत की तरह अकेले पड़े रहना उसके लिए कठिन तपस्या थी। एक दिन बीमारी का बहाना करके भाग खड़ा हुआ और एक महीने तक टाल मटोल करता रहा। आखिर जब ऊपर से डांट पड़ी और गजनवी ने सख्त ताकीद की तो फिर चला। उस वक्त सावन की झड़ी लगी थी, नदी नाले भर गए थे और कुछ ठंडक आ गई थी। पहाड़ियों पर हरियाली छा गई थी, मोर बोलने लगे थे। इस प्राकृतिक शोभा ने देहातों को चमका दिया था। कई दिन के बाद आज बादल खुले थे। महंत जी ने सरकारी फैसले के आने तक रुपए में चार आने की छूट की घोषणा कर दी थी और कारिंदे बकाया वसूल करने की फिर चेष्टा करने लगे थे। दो चार आसामियों के साथ उन्होंने सख्ती भी की थी। इस नई समस्या पर विचार करने के लिए आज गंगा तट पर एक विराट सभा हो रही है। भोला चौधरी सेनापति बनाए गए और स्वामी आत्मानंद का भाषण हो रहा था। सज्जनों, तुम लोगों में ऐसे बहुत कम हैं जिन्होंने आधा लगान न दे दिया हो। अभी तक तो आधे की चिंता थी, अब केवल आधे के आधे की चिंता है। तुम लोग खुशी से दो दो आने और दे दो। सरकार महंत जी की मालगुजारी में कुछ न कुछ छूट अवश्य करेगी। अब की छः आने छूट पर संतुष्ट नहीं, संतुष्ट हो जाना चाहिए। आगे की फ़सल में अगर अनाज का भाव यही रहा तो हमें आशा है आठ आने की छूट मिलेगी। ये मेरा प्रस्ताव है, आप लोग इस पर विचार करें। मेरे मित्र अमरकांत जी की भी यही राय है। अगर आप लोग और कोई प्रस्ताव करना चाहते हैं तो हम उस पर विचार करने को भी तैयार हैं। इसी वक्त डाकिए ने सभा में आकर अमरकांत के हाथ में एक लिफाफा रख दिया। पते की लिखावट ने बता दिया कि नैना का पत्र है। पढ़ते ही जैसे उस पर नशा छा गया। मुख पर ऐसा तेज आ गया जैसे अग्नि में आहुति पड़ गई हो। गर्व भरी आँखों से इधर उधर देखा। मन के भाव जैसे छलांगे मारने लगे। सुखदा की गिरफ्तारी और जेल यात्रा का वृतांत था। आहा, वह जेल गई और वो यहाँ पड़ा है। उसे बाहर रहने का क्या अधिकार है? वह कोमलांगी जेल में है जो कड़ी दृष्टि भी न सह सकती थी, जिसे रेशमी वस्त्र भी चुभते थे, मखमली गद्दे भी गड़ते थे। वह आज जेल की यातना सह रही है। वह आदर्श नारी, वह देश की लाज रखने वाली, वह कुल लक्ष्मी आज जेल में है। अमर के हृदय का सारा रक्त सुखदा के चरणों पर गिरकर बह जाने के लिए मचल उठा। सुखदा सुखदा, चारों ओर वही मूर्ति थी। संध्या की लालिमा से रंजित गंगा की लहरों पर बैठी हुई कौन चली जा रही है? सुखदा। ऊपर असीम आकाश में केसरिया साड़ी पहने कौन उठी जा रही है? सुखदा।
सामने की श्याम पर्वतमाला में गोधूली का हार गले में डाले कौन खड़ी है? सुखदा। अमर विक्षिप्तों की भांति कई कदम आगे दौड़ा, मानो उसका पदरज मस्तक पर लगा देना चाहता हो। सभा में कौन बोला इसकी उसे खबर नहीं, वो खुद क्या बोला इसकी भी उसे खबर नहीं। जब लोग अपने अपने गाँव को लौटे तो चंद्रमा का प्रकाश फैल गया था। अमरकांत का अंतकरण कृतज्ञता से परिपूर्ण था। उसे अपने ऊपर किसी की रक्षा का साया उसी ज्योत्सना की भांति फैला हुआ जान पड़ा। उसे प्रतीत हुआ जैसे उसके जीवन में कोई विधान, कोई आदेश है, कोई आशीर्वाद है, कोई सत्य है, और वह पग पग पर उसे संभालता है, बचाता है। एक महान इच्छा, एक महान चेतना के संसर्ग का आज उसे पहली बार अनुभव हुआ। सहसा मुन्नी ने पुकारा, लाला आज तो तुमने आग ही लगा दी। अमर ने चौंक कर कहा, मैंने? तब उसे अपने भाषण का एक एक शब्द याद आया। उसने मुन्नी का हाथ पकड़कर कहा, हाँ मुन्नी, अब हमें वही करना पड़ेगा जो मैंने कहा। जब तक लगान देना बंद न करेंगे, सरकार यूँ ही टालती रहेगी। मुन्नी संशक होकर बोली, आग में कूद रहे हो और क्या? अमर ने ठट्ठा मारकर कहा, आग में कूदने से स्वर्ग मिलेगा, दूसरा मार्ग नहीं है। मुन्नी चकित होकर उसका मुँह देखने लगी। इस कथन में हंसने का क्या प्रयोजन है वह समझ न सकी। सलीम यहाँ से कोई सात आठ मील पर डाक बंगले में पड़ा हुआ था। हल्के के थानेदार ने रात ही में उसे सभा की खबर दी और अमरकांत का भाषण भी पढ़ सुनाया। उसे इन सभाओं की रिपोर्ट करते रहने की ताकीद कर दी गई थी। सलीम को बड़ा आश्चर्य हुआ। अभी एक दिन पहले अमर उससे मिला था और यद्यपि उसने महंत की इस नई कार्रवाई का विरोध किया था, पर उसके विरोध में केवल खेद था, क्रोध का नाम भी न था। आज एकाएक यह परिवर्तन कैसे हो गया? उसने थानेदार से पूछा, महंत जी की तरफ से कोई खास ज्यादती तो नहीं हुई? थानेदार ने जैसी शंका को जड़ से काटने के लिए तत्पर होकर कहा, बिल्कुल नहीं हुजूर, उन्होंने तो सख्त ताकीद कर दी थी कि असामियों पर किसी किस्म का जुल्म न किया जाए। बेचारे ने अपनी तरफ से चार आने की छूट दे दी। गाली गुफ्ता तो मामूली बात है। जलसे पर इस तकरीर का क्या असर हुआ? हुजूर यही समझ लीजिए जैसे पुआल में आग लग जाए। महंत जी के इलाके में बड़ी मुश्किल से लगान वसूल होगा। सलीम ने आकाश की तरफ देखकर पूछा, आप इस वक्त मेरे साथ सदर चलने को तैयार हैं? थानेदार को क्या उज्र हो सकता था? सलीम के जी में एक बार आया कि ज़रा अमर से मिले, लेकिन फिर सोचा अगर अमर उसके समझाने से मानने वाला होता तो वह आग ही क्यों लगाता। सहसा थानेदार ने पूछा, हुजूर से तो इनकी जान पहचान है। सलीम ने चिढ़कर कहा, ये आपसे किसने कहा? मेरी सैकड़ों से जान पहचान है। तो फिर अगर मेरा लड़का भी कानून के खिलाफ काम करे तो मुझे उसकी तंबीह करनी पड़ेगी।
थानेदार ने खुशामद की, मेरा ये मतलब नहीं था हुजूर। हुजूर से जान पहचान होने पर भी उन्होंने हुजूर को बदनाम करने में तमल्लु तामुल न किया, मेरा यही मंशा थी। सलीम ने कुछ जवाब तो न दिया, पर यह उस मामले का नया पहलू था। अमर को उसके इलाके में यह तूफ़ान न उठाना चाहिए था। आखिर अफसरान यही तो समझेंगे कि नया आदमी है, अपने इलाके पर इसका रौब नहीं है। बादल फिर घिरा आता था, रास्ता भी खराब था। उस पर अंधेरी रात नदियों को का उतार, मगर उसका गजनवी से मिलना ज़रूरी था। कोई तजुर्बेकार अफसर इस कदर बदहवास न होता, पर सलीम नया आदमी था। दोनों आदमी रात भर की हैरानी के बाद सवेरे सदर पहुँचे। आज मियाँ सलीम को आटे दाल का भाव मालूम हुआ। यहाँ केवल हुकूमत नहीं है, हैरानी और जोखिम भी है, इसका अनुभव हुआ। जब पानी का झोंका आता या कोई नाला सामने आ पड़ता तो वह इस्तीफ़ा देने की ठान लेता। ये नौकरी है या बला, मज़े से ज़िंदगी गुजरती थी। यहाँ कुत्ते खसी में आ फंसा, लानत है ऐसी नौकरी पर। कहीं मोटर खड्ड में जा पड़े तो हड्डियों का भी पता न लगे। नई मोटर चौपट हो गई। बंगले पर पहुंचकर उसने कपड़े बदले, नाश्ता किया और आठ बजे गजनवी के पास जा पहुँचा। थानेदार कोतवाली में ठहरा था। उसी वक्त वह भी हाजिर हुआ। गजनवी ने वृतांत सुनकर कहा, अमरनाथ कुछ दीवाना तो नहीं हो गया? बातचीत से तो बड़ा शरीफ मालूम होता था, मगर लीडरी भी मुसीबत है। बेचारा कैसे नाम पैदा करे? शायद हज़रत समझे होंगे, ये लोग तो दोस्त हो गए, अब क्या फ़िक्र। सैया भले कोतवाल, अब डर काहे का? और ज़िलों में भी तो इस शोरिश है, मुमकिन है वहाँ से ताकीद हुई हो। सूझी है इन सभी को दूर की और हक ये कि किसानों की हालत नाजुक है। यूँ भी बेचारों को पेट पर दाना न मिलता था। पर अब तो अब तो जिनसे और भी सस्ती हो गई। पूरा लगान कहाँ, आधे की भी गुंजाइश नहीं है। मगर सरकार का इंतज़ाम तो होना ही चाहिए। हुकूमत में कुछ न कुछ खौफ और रौब का होना भी ज़रूरी है। नहीं उनकी सुनेगा कौन? किसानों को आज यकीन हो जाए कि आधा लगान देकर उनकी जान बच सकती है तो कल वह चौथाई पर लड़ेंगे और परसों पूरी मुआफ़ी का मुतालबा करेंगे। मैं तो समझता हूँ आप जाकर लाला अमरकांत को गिरफ़्तार कर लें। एक बार हलचल मचेगी, मुमकिन है दो चार गाँव में फसाद भी हो, मगर खुले हुए फसाद को रोकना उतना मुश्किल नहीं है जितना इस हवा को। मवाड़ जब फोरडे की सूरत में आ जाता है तो उसे चीर कर निकाल दिया जाता है, लेकिन वही दिल दिमाग की तरफ़ चला जाए तो ज़िंदगी का खात्मा हो जाएगा। आप अपने साथ सुपरिटेंडेंट पुलिस को भी ले जाएँ और अमर को दफ़ा 124 में गिरफ़्तार कर लें। उस स्वामी को भी ले लीजिएगा। दरोगा जी, आप जाकर साहब बहादुर से कहिए, तैयार रहें। सलीम ने व्यथित कंठ से कहा, मैं जानता कि यहाँ आते ही आते इस अजाब में जान फंसेगी तो किसी और ज़िले की कोशिश करता। क्या आप मेरा तबादला नहीं हो सकता? थानेदार ने पूछा, हुजूर कोई खत ना देंगे?
गजनवी ने डांट बताई, खत की ज़रूरत नहीं है, क्या तुम इतना भी नहीं कह सकते? थानेदार सलाम करके चला तो सलीम ने कहा, आपने इसे बुरी तरह डांटा, बेचारा रुआंसा हो गया, आदमी अच्छा है। गजनवी ने मुस्कुरा कर कहा, जी हाँ, बहुत अच्छा आदमी है, रसद खूब पहचानता होगा, रसद खूब पहुंचाता होगा, मगर रियाया से उसकी दस गुनी वसूल करता है। जहाँ किसी मातहत ने ज़रूरत से ज़्यादा खिदमत और खुशामद की, मैं समझ जाता हूँ ये छँटा हुआ है। आपकी लियाकत का ये हाल है कि इलाके में सदा ही वारदातें होती हैं, एक का भी पता नहीं चलता। इसे झूठी शहादतें बनाना भी नहीं आता, बस खुशामद की रोटियां खाता है। अगर सरकार पुलिस का सुधार कर सके तो स्वराज्य की मांग पचास साल के लिए टल सकती है। आज कोई शरीफ आदमी पुलिस से सरोकार नहीं रखना चाहता। थाने को बदमाशों का अड्डा समझकर उधर से मुंह फेर लेते हैं। यह सींगा इस राज का कलंक है। अगर आपको दोस्त को गिरफ्तार करने में तकल्लुफ़ हो तो मैं डीएसपी को ही भेज दूँ। उन्हें गिरफ्तार करना फ़र्ज़ हो गया है। अगर आप ये नहीं चाहते कि उनकी ज़िल्लत हो तो आप जाइए, आपकी दोस्ती का हक अदा करने ही के लिए जाइए। मैं जानता हूँ आपको सदमा हो रहा है, मुझे खुद रंज है। उस थोड़ी देर की मुलाकात ही में मेरे दिल पर उनका सिक्का जम गया। मैं उनके नेक इरादों की कदर करता हूँ। लेकिन हम और वह दो कैंपों में हैं। स्वराज हम भी चाहते हैं, मगर इंकलाब की सूरत में नहीं। हालांकि कभी कभी मुझे भी ऐसा मालूम होता है कि इंकलाब के सिवा हमारे लिए दूसरा रास्ता नहीं। इतनी फ़ौज रखने की क्या ज़रूरत है जो सरकार की आमदनी का आधा हजम कर जाए। फ़ौज का खर्च आधा कर दिया जाए तो किसानों का लगान बड़ी आसानी से आधा हो सकता है। मुझे अगर स्वराज्य से कोई खौफ है तो ये कि मुसलमानों की हालत कहीं और ख़राब ना हो जाए। गलत तवारीखें पढ़ पढ़ कर दोनों फ़िरके एक दूसरे के दुश्मन हो गए हैं और मुमकिन नहीं कि हिंदू मौका पाकर मुसलमानों से फ़र्ज़ी अदावतों का बदला न लें। लेकिन इस ख्याल से तसल्ली होती है कि बीसवीं सदी में हिंदुओं जैसी पढ़ी लिखी जमात मजहबी गिरोहबंदी की पनाह नहीं ले सकती। मज़हब का दौर ख़त्म हो रहा है, बल्कि यूँ कहें कि ख़त्म हो गया। सिर्फ हिंदुस्तान में उसमें कुछ कुछ जान बाकी है। ये तो दौलत का ज़माना है। अब कौम में अमीर और गरीब, जायदाद वाले और मरभुक अपनी अपनी ज़मानतें बनाएंगे। उनमें कहीं ज़्यादा खुरेंजी होगी, कहीं ज़्यादा तंग दिली होगी। आखिर एक दो सदी के बाद दुनिया में एक सल्तनत हो जाएगी। सबका एक कानून, एक निज़ाम होगा। कौम के खादिम कौम पर हुकूमत करेंगे। मज़हब शख्सी चीज़ होगी, न कोई राजा होगा न कोई प्रजा। गजनवी ने पूछा, आप कब तक तैयार होंगे? मैं तैयार हूँ, तो एक घंटे में आ जाइए। सलीम ने लंबी सांस खींचकर कहा, तो मुझे जाना ही पड़ेगा। बेशक मैं आपके और आपके दोस्त को पुलिस के हाथ में नहीं देना चाहता। किसी हीले से अमर को यहीं क्यों ना बुला लिया जाए, वे इस वक्त नहीं आएंगे।
सलीम ने सोचा, अपने शहर में जब यह खबर पहुंचेगी कि मैंने अमर को गिरफ़्तार कर लिया तो मुझ पर कितने जूते पड़ेंगे। शांति कुमार तो नोच ही खाएँगे और सकीना तो शायद मेरा मुँह देखना भी पसंद ना करे। इस ख्याल से वह काँप उठा। सोने की हंसियाँ ना उगलते बनती थी, ना निगलते। उसने उठकर कहा, आप डीएसपी को भेज दें, मैं नहीं जाना चाहता। गजनवी ने गंभीर होकर पूछा, आप चाहते हैं उन्हें वहीं से हथकड़ियाँ पहनाकर और कमर में रस्सी डालकर चार कांस्टेबलों के साथ लाया जाए और जब पुलिस उन्हें लेकर चले तो उसे भीड़ को हटाने के लिए गोलियाँ चलानी पड़े? सलीम ने घबरा कर कहा, क्या डीएसपी को इन शक्तियों से रोका नहीं जा सकता? अमरकांत आपके दोस्त हैं, डीएसपी के दोस्त नहीं। तो फिर डीएसपी को मेरे साथ न भेजें। आप अमर को यहाँ ला सकते हैं? दगा करनी पड़ेगी। अच्छी बात है, आप जाइए, मैं डीएसपी को मना किए देता हूँ। मैं वहाँ कुछ कहूँगा ही नहीं। इसका आपको अख्तियार है। सलीम अपने डेरे पर लौटा तो ऐसा रंजीदा था गोया अपना कोई अजीज़ मर गया हो। आते ही आते उसने सकीना, शांति कुमार, लाला समरकांत, नैना सबों को एक एक खत लिखकर अपनी मजबूरी और दुख प्रकट किया। सकीना को उसने लिखा, मेरे दिल पर इस वक्त जो गुजर रही है वह मैं तुमसे बयान नहीं कर सकता। शायद अपने जिगर पर खंजर चलाते हुए भी मुझे इससे ज़्यादा दर्द न होता। जिसकी मोहब्बत मुझे यहाँ खींच लाई, उसी को मैं आज इन जालिम हाथों से गिरफ़्तार करने जा रहा हूँ। सकीना, खुदा के लिए मुझे कमीना, बेदर्द और खुदगर्ज न समझो। खून के आँसू रो रहा हूँ। इसे अपने आंचल से पूछ दो। मुझ पर अमर के इतने एहसान हैं कि मुझे उसके पसीने की जगह अपना खून बहाना चाहिए। उनके खून का मज़ा ले रहा हूँ। मेरे गले में शिकारी का तौक है और उसके इशारे पर से वह सब कुछ करने पर मजबूर हूँ जो मुझे न करना लाजिम था। मुझ पर रहम करो सकीना, मैं बदनसीब हूँ। खान सामे ने आकर कहा, हुजूर खाना तैयार है। सलीम ने सिर झुकाए हुए कहा, मुझे भूख नहीं। खान सामा पूछना चाहता था, हुजूर की तबीयत कैसी है? मेज पर कई लिखे खत देखकर डर रहा था कि घर से कोई बुरी खबर तो नहीं आई। सलीम ने सिर उठाया और हसरत भरे स्वर में बोला, उस दिन वह मेरे एक दोस्त नहीं आए थे, वही देहातियों की सी सूरत बनाए हुए, वो मेरे बचपन के साथी हैं। हम दोनों एक ही कॉलेज में पढ़े, घर के लखपति आदमी हैं। बाप हैं, बाल बच्चे हैं, इतने लायक हैं कि मुझे उन्होंने पढ़ाया, चाहते तो किसी अच्छे ओहदे पर होते। फिर घर में ही किस बात की कमी है? मगर गरीबों का इतना दर्द है कि घर बार छोड़कर यहीं एक गाँव में किसानों की खिदमत कर रहे हैं। उन्हीं को गिरफ्तार करने का मुझे हुक्म हुआ है। खान सामा और समीप आकर बैठ गया। क्या कसूर किया था हुजूर उन बाबू साहब ने? कसूर? कोई कसूर नहीं, यही कि किसानों की मुसीबत उनसे नहीं देखी जाती। हुजूर ने बड़े साहब को समझाया नहीं? मेरे दिल पर इस वक्त जो कुछ गुजर रही है वो मैं ही जानता हूँ हनीफ, आदमी नहीं फरिश्ता है। ये है सरकारी नौकरी। तो हुजूर को जाना पड़ेगा? हाँ, इसी वक्त। इस तरह दोस्ती का हक अदा किया जाता है।
तो उन बाबू साहब को नज़रबंद किया जाएगा हुजूर? खुदा जाने क्या किया जाएगा। ड्राइवर से कहो मोटर लाएं, शाम तक लौट आना ज़रूरी है। ज़रा देर में मोटर आ गई। सलीम उसमें आकर बैठा तो उसकी आंखें सजल थी।